हेलो एवरीवन, सो यार 40 दिन की सीरीज का आगाज करते हैं आज से, है ना। Ratio and Proportion स्टार्ट करने वाले हैं और बड़ी दिनों से आप लोगों को इंतजार था कि सर कब स्टार्ट करेंगे, कब स्टार्ट करेंगे। तो यस गाइस, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो Ratio and Proportion से ही क्यों स्टार्ट कर रहा हूं मैं, because arithmetic का वेटेज साल, आ, पिछले, पिछले साल, पिछले से पिछले साल थोड़ा कम था, पिछले साल और बढ़ गया, तो मे बी इस साल थोड़ा बढ़ाएगा। अरिथमेटिक का वेटेज थोड़ा बढ़ा रहा है एग्जामिनर, तो हमने अरिथमेटिक से ही स्टार्ट किया। और अरिथमेटिक किसके ऊपर डिपेंड है, Ratio, Proportion एंड परसेंटेज। ये दोनों बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर आप लोगों को क्लियर है, आप लोगों की अरिथमेटिक क्लियर है, तो बिल्कुल एक रीजनिंग के साथ हम चलेंगे, है ना, एक अंडरस्टैंडिंग मतलब के साथ चलेंगे, इररिलेवेंट, इररिलेवेंट नहीं भागने वाले, है ना। तो वो चैप्टर जब पहले करेंगे जो आप लोगों के एग्जाम के अंदर ज्यादा काम आने वाले हैं। क्लियर है? सो Ratio and Proportion स्टार्ट कर रहे हैं। और गाइस देखो, ज्यादा दिनों, ज्यादा दिन आप लोगों के पास है नहीं, आप लोगों को क्वांट भी कंप्लीट करनी है और आप लोगों को रीजनिंग भी कंप्लीट करनी है, और दोनों ही मैं करवाऊंगा, ठीक है। तो ज्यादा अननेसेसरी बर्डन मैं आप लोगों के ऊपर डालना नहीं चाहता। सो Ratio and Proportion की ना मैं सिर्फ दो वीडियोस के अंदर आप लोगों को सारे कंसेप्ट क्लियर करवा दूंगा, सिर्फ दो वीडियो के अंदर सारे कंसेप्ट क्लियर करवा दूंगा। मे बी वीडियोस थोड़ी लंबी हो सकती हैं, ठीक है, तो उस चीज से मत घबराना, बट मैं अननेसेसरी वीडियोस नहीं बढ़ाने वाला, ठीक है। कम वीडियोस के अंदर मैं ज्यादा कंसेप्ट क्लियर करवाने वाला हूं आप लोगों को यहां पर। ओके, सो सिर्फ दो वीडियोस यहां पर आएंगे आपकी Ratio and Proportion की, और इन दो वीडियोस के अंदर मैं सारे कंसेप्ट क्लियर करवा दूंगा आप लोगों को, ठीक है। सो ये पहली वीडियो है, ओके, पहला लेक्चर हमारा आएगा, तो स्टार्ट करते हैं यस गाइस, है ना। तो आराम से देखिएगा, है ना। अ, जिस बच्चे की थोड़ी अंडरस्टैंडिंग तेज है तो वो अपनी 1.5x की स्पीड पे भी चला सकता है, इससे ज्यादा मत करना आप लोग, ठीक है। सो, uh, पहले आज के लेक्चर के अंदर बच्चे हम बेसिक नॉलेज लेने वाले हैं, और जो हमारा A is equals to B plus C type बनता है और A is equals to B into C type बनता है, उस टाइप पे हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। ओके, सो पहले हम बेसिक नॉलेज लेंगे, जो भी बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप लोगों की Ratio and Proportion के अंदर बनती है या बेसिक क्वेश्चंस आपके Ratio and Proportion के अंदर बनते हैं, वो हम यहाँ पे करेंगे। ओके, सो पहले थोड़ा थोड़ा मैं आप लोगों को बताता हूँ, थोड़ा थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को देता हूँ। देखो बेसिक क्या होता है, है ना, बेसिक क्या होता है मतलब व्हाट इज Ratio, Ratio है क्या, है ना। आप लोगों को दो नंबर, दो वेरिएबल्स का Ratio दे दिया है, है ना, दो अलग से वेरिएबल्स का Ratio दे दिया है, फिर आप लोगों से कंबाइन करके पूछ लिया कि भाई कंबाइंड Ratio कितना होगा इन दोनों का, है ना, मतलब ए बी सी का Ratio कितना होगा, तीन वेरिएबल्स का Ratio आपसे कंबाइन कराने बोल दिया, ठीक है, चार वेरिएबल्स का Ratio आप लोगों से पूछ लेगा। मतलब ये बेसिक कैलकुलेशंस Ratio and Proportion के ऊपर बनती है, तो वो आज हम बेसिक कैलकुलेशन करने वाले हैं, मतलब बेसिक क्वेश्चंस करने वाले हैं। और ये बेसिक क्वेश्चंस की अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को क्लियर हुई ना, तो आप लोगों को अरिथमेटिक के अंदर बहुत जगह यूज होती है चीजें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। उसके बाद हम अपना A plus B T, A plus B, A equals to B plus C type करेंगे। उसके बाद बच्चे हम A equals to B into C type करेंगे। ओके, सो सबसे पहले हम बेसिक नॉलेज यहाँ पे रहते हैं कि भाई व्हाट इज Ratio, Ratio होता क्या है। देखो यार अरिथमेटिक है, अरिथमेटिक पूरा हमारा Ratio और Proportion और परसेंटेज पे डिपेंड है। एक सेकंड यार।
ठीक है। अरिथमेटिक पूरा ratio and ratio and proportion and percentage पर डिपेंड है, तो Ratio and Proportion की थोड़ी अच्छी से अंडरस्टैंडिंग ले लेते हैं ना, ताकि आगे आप लोगों को कोई डाउट वगैरह ना आए, ठीक है ना। तो is just like divide into simplest form, है ना। Ratio होता है क्या भाई, कुछ नहीं है Ratio, कुछ नहीं है, बस किन्हीं भी दो नंबर से दो से ज्यादा नंबर्स को सिंपलेस्ट फॉर्म के अंदर शो करना ही मेरा Ratio है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ये मेरे पे, ये मेरे पास थाउजेंड है बच्चे, है ना, उम्मीद करता हूं आप लोगों को दिख रहा होगा, और ये मेरे पास फाइव हंड्रेड है, ठीक है। मैंने इन दोनों को टेन से डिवाइड किया तो मेरे पास आ गया हंड्रेड और फिफ्टी, ये मेरे पास अभी भी कंप्लीट Ratio नहीं हुआ, है ना। फिर मैंने क्या करा, इसको अगेन टेन से डिवाइड किया, नहीं हुआ, है ना, अब भी मेरे पास Ratio नहीं आया। अब मैं क्या करूंगा, इसको फाइव से डिवाइड करूंगा तो फाइव टू द टेन, फाइव वन द फाइव। अब बच्चे मेरे पास Ratio बन गया टू Ratio वन, यानी कि Ratio कुछ नहीं है भाई, just like divide into simplest form. जब तक हम किसी भी दो नंबर से गिवन नंबर्स को सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं डिवाइड कर देते तब तक वो नंबर मेरा Ratio नहीं बन जाता। सिंपलेस्ट फॉर्म में हो गया यानी कि फर्दर उस नंबर्स को मैं डिवाइड नहीं कर सकता, जैसे कि अब टू Ratio वन को मैं फर्दर डिवाइड नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। तो ये टू क्या है बच्चे, टू Ratio वन है। बात आई आपको समझ, है ना। इस स्टेटमेंट का मतलब समझ आया कि भाई Ratio क्या है, just like divide into simplest form. जब तक हम सिंपलेस्ट फॉर्म में किन्हीं नंबर्स को, गिवन नंबर्स को डिवाइड नहीं कर देते तब तक मेरा Ratio नहीं बनता। एक बार जब सिंपलेस्ट फॉर्म में डिवाइड हो गए यानी कि फर्दर वो डिवाइड नहीं हो सकते तो वो क्या हो जाएंगे बच्चे, मेरे पास Ratio बन जाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वाली क्लियर हुई होगी आपकी स्टेटमेंट। Ratio बच्चे मेरी कंपैरेटिव टर्म होती है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरी, है ना। कंपैरेटिव टर्म होती है Ratio, मतलब कंपैरिजन करने का काम होती है, आती है। जैसे कि अगर मैं बोल रहा हूं ये भाई जो हजार और पांच सौ का Ratio है ना, है ना, इनकी वैल्यू का Ratio टू Ratio वन है, यानी कि इस Ratio, अभी इसको, अभी इसको मत छोड़ो, अभी इसको मत मतलब देखो, है ना। अभी आप लोग ना हजार और पांच सौ का ऐसा समझो कि आप लोग हजार और पांच सौ को जानते ही नहीं हो, है ना। सिर्फ इसको देखो, है ना, इसको देखो सिर्फ और सिर्फ। मैं कह रहा हूं हजार की जो वैल्यू है वो पांच सौ की टू टाइम्स है, है ना, यानी कि दो गुनी है, ठीक है। यानी कि पांच सौ कुछ भी होगा, कुछ भी पांच सौ की वैल्यू हजार की वैल्यू उसकी दो गुनी है। बात आई समझ आपको, टू टाइम्स है, है ना, ठीक है। बट एक्चुअल, एक्चुअल में यही चीज हम देख पा रहे हैं कि भाई हजार की वैल्यू मेरी पांच सौ की दो गुनी है। ये तो मैंने रियल लाइफ से मतलब ले लिया है ना, बिकॉज हजार और पांच सौ का आप लोगों ने देख रखा है, ठीक है ना। अगर मैं बोलूं कि मैंने दो पर्सन उठा लिया है ना, दो पर्सन मैंने उठा लिया अपने यहाँ पर, है ना, कोई भी रैंडम दो बंदे उठा के लिया है मैं, ओके। सो मैं कह रहा हूं कि ये ए पर्सन है और एक ही मेरे पास बी पर्सन है। ए की जो हाइट है ना, बी की, ए और बी की हाइट का Ratio मेरा टू Ratio वन है। ए और बी की हाइट का Ratio बच्चे टू Ratio वन है, ओके ना।
मींस ए की हाइट बी की हाइट की दो गुनी है, है ना। अगर बी की हाइट वन यूनिट है तो ए की हाइट मेरी दो यूनिट होगी, है ना। अगर बी की हाइट मेरी दस है तो ए की हाइट मेरी बीस होगी। अगर बी की हाइट मेरी सौ है तो ए की हाइट मेरी दो सौ हो जाएगी। यानी कि हमेशा ए की हाइट बी की हाइट की दो गुनी रहेगी, है ना, दो गुनी रहेगी। बात आ रही समझ आपको, है ना। मतलब ए की और बी की, ए का और बी का Ratio मेरा टू Ratio वन है, ए यानी कि बी का टू टाइम्स है। बात आई है समझ आपको, है ना। कंपैरिजन करने का काम आती है, कंपैरिजन करने का काम आती है। हमेशा कभी मैं ये नहीं बोल सकता कि भाई ए दो यूनिट है, ए दो यूनिट है, भाई क्या दो यूनिट है, क्या किसका दो यूनिट है, नहीं बता सकता। हमेशा Ratio बच्चे मेरा कंपैरिजन करने का काम आती है। कंपैरिजन कब होता है हमारा, जब दो या दो से ज्यादा टर्म हो, अकेली एक टर्म में मेरी Ratio नहीं आ सकती। बात आई आपको समझ, अकेली एक टर्म में मेरी Ratio नहीं आ सकती, ओके, ठीक है ना। तो Ratio मेरी कंपैरेटिव टर्म होती है, कंपैरिजन करने का काम आता है। यहां पे भी हमने कंपैरिजन करा, भाई ए बी का दो गुना है, यहां पे भी हमने कंपैरिजन करा हजार पांच सौ का दो गुना है। और भी मैं यहां पे और अलग रेशियोज ले सकता हूं, जैसे कि अगर मैं यहां पे बात करूं सी और डी का Ratio मेरा फोर थ्री Ratio फोर है, सी और डी का Ratio मेरा थ्री Ratio फोर है, यानी कि सी अगर तीन यूनिट होगा तो डी मेरा चार यूनिट होगा, सी अगर तीस रुपए होगा तो बी चालीस रुपए होगा, सी के पास अगर तीन सौ रुपए हुआ तो बी के पास, डी के पास चार सौ रुपए होगा। अच्छा, आप लोगों को एक दिमाग में कंफ्यूजन हो रही होगी, सर ये ए तीन चार तीस चालीस तीन सौ चार सौ क्या बोल रहे हो आप, ठीक है, ये भी आप पॉइंट को समझाता हूं आप लोगों को, ये वाला point. It's not an actual value, it's denote an actual value. यानी कि जो Ratio होती है ना बच्चे, वो एक्चुअल वैल्यू नहीं होती, है ना। इस पॉइंट को आप लोग समझ रहे हैं, Ratio मेरी एक्चुअल वैल्यू नहीं होती, ये आपकी एक्चुअल वैल्यू को डिनोट करती है। क्लियर है? जैसे कि सी और डी का Ratio मेरा थ्री Ratio फोर है, है ना, ए और बी का Ratio मेरा टू Ratio वन है, है ना, ए और बी का Ratio मेरा टू Ratio वन है। मींस जब मेरे पास दो नंबर ऐसे होंगे, फॉर एग्जांपल अगर बी मेरे पास दस हुआ होगा ना तो ए मेरे पास बीस हुआ होगा, तो मैंने जब इन दोनों को कैंसिल किया तो मेरा Ratio आया टू Ratio वन, है ना। अगर ए और बी मेरे पास बच्चे तीस और साठ हुआ होगा तो अगर मैं इनको कैंसिल कर देता हूं ना तो मेरे पास तब भी टू Ratio वन आता है, है ना। अगर ए और बी मेरे पास सौ और पचास होता है ना, अगर मैं इनको कैंसिल कर देता हूं तो तब भी मेरे पास टू Ratio वन आता है। मींस आप देख पा रहे हो ये टू Ratio वन कितने नंबर्स को डिनोट कर रहा है, टू Ratio वन बीस दस को भी डिनोट कर रहा है, टू Ratio वन मेरा साठ और तीस को भी डिनोट कर रहा है, टू Ratio वन मेरा सौ और पचास को भी डिनोट कर रहा है, टू Ratio वन इतने सारे नंबर को डिनोट कर रहा है। क्लियर है? यानी कि जो टू Ratio वन है बच्चे वो एक्चुअल वैल्यू नहीं है। आप में से ज्यादातर बच्चे ये गलती करते हैं, टू Ratio वन को ना एक्चुअल वैल्यू मान लेते हैं, यानी कि टू और वन ही लेट कर लेते हैं, टू और वन ही समझ लेंगे। बट आप देख पा रहे हो कि टू Ratio वन ना मेरा बीस और दस को भी काटने के बाद बन रहा था, टू Ratio वन मेरा तीस और साठ को काटने के बाद भी बन रहा था, टू Ratio वन मेरा पचास और सौ को काटने के बाद भी बन रहा था, है ना। तो टू Ratio वन जो होता है ना बच्चे, जो Ratio होती है वो एक्चुअल वैल्यू नहीं होती। आप देख पा रहे हो कि ये मेरा एक्चुअल वैल्यू थी ही नहीं, एक्चुअल वैल्यू तो मेरी तीस और साठ थी।
एक्चुअल वैल्यू तो मेरी तीस और साठ थी, है ना, ये भी मेरी एक्चुअल वैल्यू नहीं, एक्चुअल वैल्यू तो मेरी सौ और पचास थी, है ना। यहाँ पर भी ये मेरी एक्चुअल वैल्यू नहीं, एक्चुअल वैल्यू तो मेरी बीस और दस थी। यानी कि ये जो Ratio है बच्चे वो एक्चुअल वैल्यू नहीं होती, एक्चुअल वैल्यू को डिनोट करती है, है ना। इस Ratio को देख के मैं ये बोल सकता हूं कि भाई ये जो ए है ना, ये बी का ए है, बी का दो गुना होगा, टू टाइम्स रहा होगा, है ना। ए और बी का Ratio टू Ratio वन रहा होगा, यानी टू टाइम्स रहा होगा। तो यहां से आप एक्चुअल में देखो टू टाइम्स ही तो है ए बी का, है ना, ए बी का टू टाइम्स ही तो है। इसी तरीके से यहाँ पे देखो सी और डी का Ratio थ्री Ratio फोर रहा होगा, यानी कि अगर सी तीस रहा होगा तो बी चार सौ, डी चार चालीस रहा होगा, because इन दोनों का Ratio थ्री Ratio फोर ही तो है, है ना। बात आई समझ आपको? अगर सी मेरा बारह रहा होगा तो फोर मेरा सिक्सटीन रहा होगा, because इन दोनों को कैंसिल करने के बाद भी तो थ्री Ratio फोर आ रहा है मेरा, है ना। तो आ, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को कुछ अंडरस्टैंडिंग मिली होगी। एग्जाम के अंदर कभी इस चीज़ से क्वेश्चन नहीं आते, है ना। क्या कह रहे हो सर, पहली चीज़ ऐसी बता दीजिए एग्जाम के अंदर नहीं आते, रिलेवेंसी रिलेवेंसी चिल्लाए जा रहे हो, है ना, और एग्जाम वाली चीज़ ही पहले नहीं करवाई। देखो एग्जाम के अंदर भले ही नहीं आती, बट Ratio ये जो अंडरस्टैंडिंग है ना बच्चे, बहुत ज़्यादा सिली मिस्टेक्स आप लोगों को बचा देती है, है ना। बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे, आप सिली मिस्टेक उसके अंदर करोगे, ठीक है, तो सिली मिस्टेक्स के से आप लोगों को ये चीज़ें बता बचा देती है ना। बहुत सारे बच्चे ना एक्स अपॉन वाई लिखा है और is equals to two upon one लिखा है, तो इस एक्स को दो, दो यूनिट है जबकि एक्स, बट इस एक्स को ना दो नंबर मान लेते हैं, है ना। आप लोग एक्स और वाई का मतलब क्या है बच्चे, जो नंबर मेरा फ्रैक्शन में होता है ना वही नंबर मेरा Ratio भी होता है, ठीक है। सो यहाँ पर एक्स और वाई का Ratio मेरे कितना बच्चे, टू Ratio वन, ठीक है। बट बच्चे क्या करेंगे, इस एक्स को असली टू मान लेंगे, इस वाई को असली वन मान लेंगे। बट आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो टू और वन है वो मेरा असली है ही नहीं, है ना, असली को डिनोट कर रहा है, असली नहीं है। बात आई समझ आपको, ठीक है। एक बार मैं अपने पॉइंट्स का थोड़ा समअप करता हूँ, मैंने क्या क्या बताया कि जो मेरी Ratio होती है ना वो क्या होती है बच्चे, just like divide into simplest form, है ना। जब तक हम गिवन नंबर्स को सिंपलेस्ट फॉर्म में, जब तक सिंपलेस्ट यानी कि फर्दर उसको डिवाइड नहीं, मतलब इस लायक नहीं छोड़ देते कि उससे ज़्यादा हम डिवाइड कर ही नहीं सकते, है ना, ठीक है, तो वो हमारी Ratio होती है ना। Ratio हमारी कब बन पाती है, कब कब बन जाती है हमारी Ratio, जब तक हम उस नंबर को सिंपलेस्ट फॉर्म में डिवाइड कर देते हैं, है ना। वर्ड I think मेरे आगे पीछे हो गए, ओके। दूसरा क्या है बच्चे, Ratio मेरी कंपैरेटिव टर्म होती है, है ना, कंपैरिजन करने का काम आती है। Ratio कभी सिंगल यूज नहीं हो सकती कि भाई ए का Ratio टू है, भाई क्या मतलब ए का Ratio टू है, कंपैरिजन करने का काम आती है बच्चे Ratio, है ना, कंपैरिजन करने का काम आती है। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे भी कंपैरिजन हो रहा है, अगर तीन अगर सी तीन यूनिट है तो डी मेरा चार यूनिट हो जाएगा, है ना, अगर ए मेरा दो यूनिट है तो बी मेरा एक यूनिट हो जाएगा, है ना, कंपैरिजन करने का काम आती है। तीसरा क्या है बच्चे, ये आपका एक्चुअल वैल्यू नहीं होती, एक्चुअल वैल्यू को डिनोट करती है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि टू Ratio वन की एक्चुअल वैल्यू तो यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी थी, टू Ratio वन की एक्चुअल वैल्यू यहाँ पे सिक्सटी थर्टी थी, टू Ratio वन की एक्चुअल वैल्यू टेन और फिफ्टी है, है ना, और टू Ratio वन की मेरी एक्चुअल वैल्यू टू और वन भी हो सकती है, है ना, because इसको फर्दर कैंसिल कर नहीं सकता, तो टू वन का जैसे दो रुपये और एक रुपये का Ratio मेरा टू Ratio वन ही आएगा, है ना। देखो ये सारा कुछ ना वार्म अप था, है ना, इसमें से आप लोगों को फिफ्टी परसेंट आया होगा, फिफ्टी परसेंट नहीं आया होगा, है ना। अगर फिफ्टी परसेंट नहीं आया तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, ये मैंने वो चीज़ बताई है जो कोई नहीं बताता, है ना। ये अब फिफ्टी परसेंट नहीं भी आया ना तो इसकी टेंशन मत लो, जब हम क्वेश्चंस वगैरह करेंगे ना आगे, वो अपने आप दिमाग में चीज़ें घुस जाएंगी, है ना। देखो अगर ऐसा होता है ना कि जब हम कुछ सीखने बैठते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें हमारे दिमाग में नहीं आती, बट जब आगे जब हमें क्वेश्चंस वगैरह टकराते हैं ना तो वो हमारे दिमाग में अपना आप बैठ जाते हैं। इसलिए टेंशन मत लो, है ना, कि सर इतना तो आ गया बट इतना नहीं आया, इतना तो आ गया इतना नहीं आया, टेंशन मत लो यार, है ना। ये मैंने एक्स्ट्रा चीज़ ही बताई है आप लोगों को, है ना, तो आपके पास एक्स्ट्रा पॉइंट रहेगा ये, ओके ठीक है। सो बस इस अ, अगर इन तीनों पॉइंट्स का अगर आप लोगों को मतलब समझ आ गया ना तो वेल एंड गुड, उससे ज़्यादा समझने की कोई जरूरत भी नहीं है, है ना। ओके आगे बढ़ते हैं। और मुझे पता है नाइन्टी नाइन परसेंट स्टूडेंट को ही आ ही गया होगा, इन पॉइंट्स में कुछ है ही नहीं, ठीक है। देखो मैं ना किसी भी सिंपल, अ, पॉइंट को थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन इस वजह से कर देता हूँ ताकि आप लोग लिमिट से थोड़ा ज़्यादा आ जाओ, है ना। लिमिट से जब हम थोड़ा ज़्यादा आते हैं ना तो लिमिट तक चीज़ें तो अपने आप ही आ जाती हैं ना। अगर लिमिट से ज़्यादा चीज़, अगर लिमिट से हम थोड़ा ज़्यादा आ गए ना, तो भले ये पॉइंट हमें, अ, थोड़ा सा चूक रह गई हो, बट लिमिट से तो ऑलरेडी हम ऊपर आ चुके हैं ना, तो लिमिट तो ऑलरेडी क्रॉस कर चुके हैं, तो लिमिट तक तो आई चीज़, चीज़ आई गई है हमें, है ना। सो, अब देखो ए Ratio बी मेरे पास थ्री Ratio फोर है, बी Ratio सी मेरे पास बच्चे एट Ratio नाइन है, ओके है ना। मुझे यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि बताओ A ratio B ratio C क्या होगा, है ना। जनरली एग्जामिनर ये इस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों को बना के देगा कि दो वेरिएबल्स का Ratio इस तरीके से दे देगा, दो वेरिएबल्स का Ratio इस तरीके से दे देगा, और आपसे रेशियोज कंबाइन करने के लिए बोलेगा तो बताओ ए बी सी का Ratio कितना होगा। देखो इस केस के अंदर आप लोग दुनिया जहान की ट्रिक में मत फंसना कि इस तरीके से एन बना दो, उस तरीके से एन बना दो, ये मत करना। सिंपल तरीका बता रहा हूँ, उस पर ही अटल रहना। जहां पे ट्रिक्स बनाने बताने की जरूरत पड़ेगी वहां पे मैं बताऊंगा आप लोगों को, जहां पे कोई आवश्यकता नहीं है वहां पे रटने की कोई जरूरत नहीं है, अन्यथा दिमाग पे बर्डन दोगे, है ना। बेसिक्स में भी उतना ही टाइम लग रहा है, ट्रिक में भी उतना टाइम लग रहा है, और ट्रिक में आप लोगों को रटना भी पड़ेगा उस चीज़ के लिए, है ना। तो हम वो नहीं करेंगे, हम रिलेवेंट चीज़ें करेंगे, ओके, जिसमें आप लोगों का दिमाग, अ, एक सेट, सेट उसमें रहे, है ना, आप लोगों को एक्स्ट्रा effort लगाने की जरूरत ना हो। ओके, सो आप लोग एक चीज़ यहाँ पे नोट करोगे, थोड़ा ना ध्यान से समझना इस पॉइंट को, है ना, थोड़ा सा ध्यान से समझोगे आप लोग। ए Ratio बी मेरा यहाँ पे थ्री Ratio फोर है, ओके। इसी तरीके से बी Ratio सी मेरा यहाँ पर एट Ratio नाइन है, ओके, ठीक है जी। देखो आप लोग एक चीज यहाँ पे नोट करोगे यार, बी मेरा यहाँ पर वेरिएबल मेरा सेम है, है ना, एक ग्रुप मेरा ए Ratio बी है, एक ग्रुप मेरा बी Ratio सी है, वेरिएबल मेरा दोनों जगह सेम है, यहां पर भी बी है, यहां पर भी सी बी है, बट को जो हमारी कांस्टेंट टर्म है, जो बी की वैल्यू है वो चेंज हो गई है यार, है ना, वो चेंज हो गई है। जैसे कि यहां पर बी मेरा फोर दे रखा है और यहां पर बी मेरा एट दे रखा है।
यहाँ पर बी मेरा फोर है, यहाँ पर बी मेरा एट है। ऐसा क्यों यार, ऐसा क्यों, है ना? अगर मेरा वेरिएबल सेम है तो मुझे इसकी कौन, जो इसकी वैल्यू है वो भी सेम करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अब चीजें सेम करने के लिए मैं क्या करूंगा, है ना, एक बात मुझे बताओ, है ना, थोड़ा सा मैं आप लोगों को यहाँ पे चीजें समझाना चाहता हूँ, तो एक आधी चीज मैं थोड़ी बताऊंगा, एग्जाम्पल लूंगा आप लोगों को समझाने के लिए फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। एक बात मुझे बताओ, अगर मेरा टेन यहाँ पर है और मुझे यहाँ पे इक्वल्स टू में फाइव है, अगर मुझे इन दोनों को इक्वल करना है तो मैं क्या करूंगा, या तो मैं फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तब मेरा टेन इक्वल्स टू टेन हो जाएगा, या फिर टेन इक्वल्स टू अगर फाइव है, अगर मुझे इन दोनों को इक्वल करना है तो मैं क्या करूंगा, इस टेन को वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तब मेरा फाइव इक्वल्स टू फाइव हो जाएगा। मतलब इक्वल करने के लिए या तो मैं मल्टीप्लाई कर दूं किसी नंबर से या फिर किसी नंबर से डिवाइड कर दूं, है ना, ठीक है, तब मेरा इक्वल हो जाएगा। तो मैं क्या कर रहा हूं, मुझे इस, मैंने इस फोर को इस एट के इक्वल बना लेता हूं ना, इस फोर को एट के इक्वल बना लेता हूं, तो मैं क्या करूंगा, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा। हालांकि अगर आप इसको इक्वल बनाना चाहते थे तो इसको वन अपॉइंट टू से भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, है ना, तो टू फोर को डिवाइड कर दे, टू एट को डिवाइड कर देता, फोर बना देता, ठीक है। बट हमारा कंपैरेटिवली ये थोड़ा ईजी, मल्टीप्लीकेशन थोड़ा ईजी रहता है ना डिवाइड से, है ना, बच्चों का तो उस पर थोड़ा हाथ साफ होता है तो मल्टीप्लाई कर लेंगे। ओके, सो टू को मैंने फोर से मल्टीप्लाई करा, एट हो गया, एंड फोर टू थ्री जा सिक्स, है ना। एक चीज नोट करिएगा करिएगा आप लोग कि ब्रैकेट के बाहर अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ब्रैकेट के अंदर जितने भी नंबर्स हैं उन सबसे मल्टीप्लाई होगा। जनरली बंदे बच्चे गलतियां कर देते हैं कि थ्री Ratio फोर है और मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो सीधा यहाँ पे एट लिख देंगे, थ्री Ratio एट, तो ये गलत हो जाएगा, है ना। ब्रैकेट के बाहर अगर मैं किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ब्रैकेट के अंदर जितने भी नंबर है, जितने भी गिवन नंबर है, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, कितने भी हो, सबसे मल्टीप्लाई होगा। ओके, सो मैंने टू से मल्टीप्लाई करा, एट हो गया, सिक्स हो गया। ओके, अब आप देख पा रहे हो कि जो बी की वैल्यू है गाइस, जो बी की वैल्यू है वो मेरी सेम हो चुकी है, यानी कि जो मेरी Ratio है वो कंबाइन हो चुकी है। Means A ratio B ratio C मेरे पास कितना आ गया, six ratio eight ratio nine, ठीक है। इस तरीके से हम Ratio कंबाइन करते हैं अपनी। बात आई समझ आपको? तो इसका की क्या है, Ratio कंबाइन करना करोगे कैसे, है ना, Ratio कंबाइन कैसे करोगे, जो आपका सेम वेरिएबल है उसको आप इक्वल कर दोगे, है ना। सेम वेरिएबल मेरा बी था, इसको मैंने इक्वल कर दिया, जब मेरे वेरिएबल इक्वल हो गया तो बस मेरी Ratio कंबाइन हो गई। बस बात समझ आई आप लोगों को, है ना, किस तरीके से करना है। बस जो मेरा वेरिएबल सेम है उसको इक्वल कर देना, खत्म, बस यही है, कुछ नहीं है इसके अंदर। जो मेरा वेरिएबल है उसको इक्वल कर देना बस, है ना। अब ये वेरिएबल आगे हो सकता है, पीछे हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, है ना। अगर मैं कुछ ट्रिक्स वगैरह रटवाता कि इस तरीके से कर लो, उस तरीके से कर ले, तो वेरिएबल आगे पीछे कर देता, तो फिर आप लोग उसके लिए अलग से ट्रिक रटते, ये वो नहीं। जहां पे हमें ट्रिक्स करनी है वहां पे हम करेंगे, है ना। इस क्वेश्चन को मेरी वीडियो पोस्ट करके मेरे से पहले करना आप लोग। सो ए Ratio बी मेरे पास टू Ratio थ्री है। एक सेकेंड, वीडियो की ब्राइटनेस ठीक है?
ठीक है, ए Ratio बी मेरे पास बी टू Ratio थ्री है, एंड अगर मैं ए Ratio सी की बात करता हूँ, ये मेरे पास वन Ratio टू है। ओके, अब आप देखिए कि यार एक ग्रुप मेरे पास ये रहा ए Ratio बी, एक ग्रुप मेरे पास ये रहा बी ए Ratio सी, है ना। वेरिएबल मेरा यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, यानी वेरिएबल मेरा सेम है बट इसकी वैल्यूज डिफरेंट है। वैल्यूज यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कर लूंगा because मुझे इनकी वैल्यू सेम करनी है। वेरिएबल सेम है तो इनकी वैल्यू भी सेम करो। Okay, so this is two ratio three and two से मल्टीप्लाई करूंगा, टू वन ज़ा टू, this is to to ज़ा फोर, है ना। अब देखो ए की वैल्यू मेरी सेम हो चुकी है, ए की वैल्यू मेरी सेम हो गई, यानी कि वेरिएबल भी मेरे, मतलब इन सब तीनों का Ratio मैंने कंबाइन कर दिया है। So A ratio B ratio C मेरे पास कितना आ गया, टू Ratio बी कितना है थ्री और सी है मेरे पास फोर। ओके, टू थ्री फोर, बात समझ आई। अब ये कैसे भी आगे पीछे घुमा दे, है ना, बी ए कर दे, ए सी रहन दे, है ना, बी Ratio ए कर दे, अगर बी Ratio ए मेरा थ्री Ratio फोर है, है ना, ए Ratio सी मेरे पास यहाँ पर टू Ratio वन है, तो कोई दिक्कत थोड़ी ना है। आपको पता भाई आपने तो बस वेरिएबल इक्वल कर देना है, है ना, फॉर्मूले वगैरह के चक्कर में पड़े ही नहीं आप, आपने तो बस एक की पॉइंट यहाँ पर देख लिया भाई वेरिएबल इक्वल करना है, बस बात खत्म, है ना। आप कहीं भी वो वेरिएबल दे, है ना, हमने यहाँ पे वो फालतू के वो पैटर्न वैटर्न बनाए नहीं। बात है समझ आपको, क्लियर है गाइज? <coughs> आगे बढ़े, है ना, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अब अब देखो अभी आपसे सिर्फ तीन वेरिएबल्स पूछ रहा था, है ना, ए बी सी का Ratio आपसे पूछ रहा था अब तक, अब आपसे चार में पूछ लिया गया है ना। तो चार के लिए जरूर हम यहाँ पर अपना एक ट्रिक मैं आप लोगों को बताता हूँ। चार अगर, अगर आपको फोर गिवन हो तो आप किस तरीके से कर सकते हो, है ना। हालांकि आप इस तरीके से भी कर सकते हो फोर के अंदर, बट मुझे पता है आप में से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। मैं एक बार करके दिखा देता हूँ ना, इस तरीके से भी मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूँ और मैं सेकंड मेथड से भी आप लोगों को करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो पहले मैं फर्स्ट मेथड से आप लोगों को करके दिखाऊंगा। ये जो फर्स्ट मेथड है आप में से जितनों को अच्छा लगता है वो कर लेना अप्लाई, बाकी सेकंड मेथड से आप जरूर करना उस क्वेश्चन को, इस वाले क्वेश्चन को। So A ratio B ratio C ratio D मेरे पास गिवन है बच्चे। ए Ratio बी कितना है मेरे पास, two ratio three, B ratio C कितना है बच्चे, four ratio five, C ratio D आपके पास सिक्स Ratio सेवन। क्लियर है? मुझे क्या करने हैं, एक की पॉइंट मैंने आपको बताया है क्या, कि वेरिएबल्स मुझे इक्वल करने हैं, है ना। जो मेरे पास टर्म्स हैं वो मुझे इक्वल करनी है, तो कर लो यार इक्वल, है ना। इक्वल करने में तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो मैंने क्या करा, मुझे बी को इक्वल करना है, बी की एक जगह वैल्यू मेरी फोर है, बी की एक जगह वैल्यू मेरी थ्री है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई करूंगा, ओके ना। सो ये हो जाएगा बच्चे मेरा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, और ये हो गया मेरा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। देखो <clears throat> एक चीज़ यहाँ पे देखो आप लोग, सॉरी कलर मैं यहाँ पे दूसरा ले लेता हूँ और, अ, कौन सा कलर लें, ये ले लेते हैं। देखो बी की वैल्यू मेरी, बी की वैल्यू मेरी इक्वल हो गई है ना, ट्वेल्व ट्वेल्व, बी की वैल्यू मेरी इक्वल हो गई है। बट यहाँ पर अगर आप सी पे थोड़ा गौर करते हैं तो सी की वैल्यू मेरी यहाँ पर सिक्स है, यहाँ पर फिफ्टीन है। सी की वैल्यू मेरी अभी भी इक्वल नहीं है ना, सी की वैल्यू इक्वल नहीं है। मुझे क्या करना है, सारे वेरिएबल्स इक्वल करने हैं, ठीक है। सी की वैल्यू मेरी अभी भी इक्वल नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, सी की वैल्यू भी इक्वल करूंगा, ओके। तो ऐसा नंबर जो सी और सिक्सटी सिक्स के दोनों के, अ, पहाड़ टेबल में आता हो तो आप कहोगे सर थर्टी आता है, तो मैं क्या करूंगा, इसको थर्टी टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा और इसको कितने से मल्टीप्लाई कर दूंगा, फाइव से। तो हो जाएगा बच्चे मेरे पास फाइव सिक्स द थर्टी एंड फाइव सेवन द थर्टी फाइव, ओके। और ये ऊपर हो जाएगा मेरे पास फिफ्टीन टू द थर्टी एंड ट्वेल्व टू द ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। देखो थोड़ा आराम से समझना है इस चीज़ को, एक बार खुद से करोगे ना क्वेश्चन तो कर लोगे आराम से। अब आप एक चीज देखो कि यहाँ पे मेरा बी इक्वल हो चुका था, बी यहाँ पर मेरा ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व है, बी इक्वल हो चुका था मेरा। बट अगर मैं सी को देखूं तो सी इक्वल नहीं था। बाद में मैंने क्या करा, सी को इक्वल करा, सी मेरा थर्टी थर्टी हो गया दोनों जगह, है ना। बट अगर आप बी को देखते हो तो बी मेरा यहाँ पर ट्वेंटी फोर हो गया है और बी यहाँ पर मेरा ट्वेल्व हो गया है। तो मैं क्या करूंगा, अगेन मुझे बी को इक्वल करना पड़ेगा। और ये साइकिल आप सोच रहे हो कि सर अब, अब यहाँ पे बी इक्वल करूंगा सी अनइक्वल हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, एक से दो बारी के अंदर ये हो जाएगी चीज, है ना, इक्वल अपने आप ही, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, बी यहाँ पर मेरा ट्वेंटी फोर है, यहाँ पर ट्वेल्व है, तो मैं यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन, बस जी हो गया। अब आप देख पा रहे हो कि सारी चीजें हो चुकी है मेरी, सारा हो गया मेरे पास। अब आप देख पा रहे हो कि बी जो है, बी मेरा ट्वेंटी फोर यहाँ पर है, ट्वेंटी फोर यहाँ पर है। अगर मैं सी की बात कर रहा हूँ, सी मेरा थर्टी यहाँ पर है, थर्टी यहाँ पर है, मीन्स ए बी सी डी का Ratio कितना आ गया यहाँ पर मेरे पास, ए बी सी डी का ratio sixteen ratio twenty four ratio thirty ratio thirty five, ठीक है। <coughs> अभी आप में से काफी बच्चों को बड़ी वो लगे हो सर ये कैसे करेंगे, बड़ा मुश्किल सा हो गया। एक बार ट्राई करोगे कुछ मुश्किल नहीं है, आसानी है, है ना। वो आप लोगों ने जस्ट पहली बार देखा तो इसलिए लग रहा है मुश्किल, है ना। खुद से करोगे तो आसान लगेगा। बाकी मैं एक सेकंड मेथड आप लोगों को बता रहा हूँ, इस मेथड से आप लोगों को इस क्वेश्चन को करना है। देखो ये वाले, आ, इस वा, ये वाला मेथड यूज करना प्रैक्टिस के लिए, है ना, अच्छा है। बाकी इस वाले मेथड से इस क्वेश्चन को करना है आप लोगों को, ओके। सो ए बी सी और डी, है ना।
ए बी का Ratio मेरा टू Ratio थ्री है। बी सी की बात करता हूं तो फोर Ratio फाइव है। सी डी की बात करता हूं तो सिक्स Ratio सेवन है, है ना। आप देख पा रहे हो कि सी के, आ, सी के कॉलम में ये वाला स्पेस खाली है मेरा, यहाँ पर ये भी खाली है। इसकी बात करता हूँ तो ये खाली है, ये खाली है, ये खाली है, ये खाली है। ओके, ये सारे स्पेस मेरे खाली हैं। तो मैं क्या करूँगा, जो नियरेस्ट नंबर है इन स्पेस के आसपास जो नियरेस्ट नंबर है, इन स्पेस के पास जो नियरेस्ट नंबर है वो मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा, है ना। इस स्पेस के पास नियरेस्ट नंबर कौन सा है, थ्री। इस स्पेस के पास नियरेस्ट नंबर कौन सा है, थ्री। इस स्पेस के पास नियरेस्ट नंबर फाइव, इस स्पेस के पास नियरेस्ट नंबर फोर, ये मेरा सिक्स और सिक्स। क्लियर है, <clears throat> है ना। अब बस करना क्या है, ऊपर से लेके नीचे तक मल्टीप्लाई कर दो। फोर टू ज़ा एट और एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट। क्लियर। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू। क्लियर। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी। क्लियर। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फिफ्टीन सेवन ज़ा वन जीरो फाइव, है ना। अब आप सोचोगे सर आंसर तो डिफरेंट आ गया ना, आंसर देखो डिफरेंट है। अरे भैया कैंसिल हो रही है चीज़ें, है ना, कैंसिल कर लेंगे इसको। थ्री से कैंसिल कर लेते हैं, थ्री से सिक्सटीन थ्री से फोर्टी एट होता है, साफ दिख रहा है मैंने थ्री लिखा है यहाँ पे, है ना। थर्टी फाइव इंटू थ्री आपका वन जीरो फाइव होता है। लो सेम आ गया आंसर मेरा, है ना। Because हमें Ratio क्या होती है बच्चे, सिंपलेस्ट फॉर्म में होती है, मतलब, अ, Ratio निकालने के लिए तब तक डिवाइड करते हैं जब तक वो फर्दर डिवाइड होने लायक ना बचे, है ना। अब इसको फर्दर में डिवाइड नहीं कर सकते कि किसी एक नंबर से, ओके, पूरे उसको। तो this is sixteen ratio twenty four ratio thirty ratio thirty five. Okay, so this is my answer. Clear है guys? सो आप लोगों को ये वाला पैटर्न यूज करना है, है ना। एक दो वे-, अ, आपसे जनरली तीन वे-, तीन उसका Ratio पूछ लेता है, तीन वेरिएबल का चार का पूछ लेता है, है ना। ओके, अगर पांच ऊंच का भी पूछ ले, वैसे पूछेगा नहीं वो पांच का, अगर गलती से पांच ऊंच का पूछ ले तो वो कुछ नहीं करना, यहाँ पे वो नंबर लिखना है और एक बना देना है, ब्लैंक स्पेस भर देना है, कैंसिल कर दोगे answer. <coughs> Okay, so x upon y आपका टू अपॉन वन है, so x square minus y square upon x square plus y, y square आपकी वैल्यू क्या होगी, करते हैं। सो देखो आपको एक्स अपॉन वाई की वैल्यू गिवन है, आपको इस एक्सप्रेशन की वैल्यू बतानी है। देखो मैंने आपको एक चीज बताई है कि Ratio से एक्चुअल, अ, Ratio एक्चुअल नंबर को डिनोट करती है, एक्चुअल नंबर नहीं होती, है ना। यहां पर मुझे एक्स और वाई का Ratio गिवन है, फ्रैक्शन का मतलब Ratio ही होता है बच्चे, है ना, फ्रैक्शन का मतलब Ratio ही होता है। तो ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है, है ना, ये मेरी Ratio है, एक्स दो यूनिट है, वाई मेरा एक यूनिट है। तो Ratio से हम हमेशा Ratio ही निकाल पाते हैं, एक्चुअल वैल्यू नहीं निकाल सकते। यहां पर आप देख पा रहे हो कि ये मेरा Ratio ही है, है ना, x square minus y square upon x square plus y square, ये मेरा Ratio ही है, एक्चुअल वैल्यू नहीं है ये। ओके, अगर मुझसे, अगर मुझे ये गिवन होता है x upon y is equals to two upon one, और अगर मुझसे ये पूछा होता कि बताओ x square minus y square, तो मैं नहीं निकाल पाता, बिकॉज ये मेरा एक्चुअल वैल्यू हो जाए हो जाएगी इस केस के अंदर, है ना। मुझे Ratio से हमेशा Ratio ही फाइंड कर पाता हूँ, और Ratio का हमें पता कैसे चलेगा, या तो वो सीधा सीधा Ratio में लिखी हो, या फिर वो वैल्यू मेरी फ्रैक्शन के अंदर लिखी हो, या फिर वैल्यू मेरी परसेंटेज के अंदर लिखी हो, है ना। परसेंटेज जब मैं पढ़ाऊंगा तो उसके बेहतर अंडरस्टैंडिंग दूंगा। तो अभी वैल्यू मेरी फ्रैक्शन में है, ये भी मेरी फ्रैक्शन में है, यानी कि Ratio गिवन है, Ratio ही पूछिए तो इसका आंसर मैं बता सकता हूँ। और क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं ये वाले, है ना। एक्स की वैल्यू मुझे टू दे रखी है तो यानी टू का स्क्वायर कर दूंगा मैं, माइनस वाई की वैल्यू मेरी वन है तो वन का स्क्वायर हो जाएगा, अपॉन एक्स की वैल्यू मेरी टू है तो टू का स्क्वायर प्लस वाई की वैल्यू मेरी वन है तो वन का स्क्वायर, टू स्क्वायर फोर हो जाएगा, माइनस वन, टू स्क्वायर मेरा फोर हो जाएगा plus one, so four minus one three upon four plus one आपका फाइव आंसर। अब देखो एग्जाम के अंदर ये सब पॉइंट नहीं लिखने आप लोगों को, है ना। एग्जाम के अंदर इतना सब कुछ नहीं लिखना होता, है ना। अभी तो आप लोग बोर्ड्स के आ, इस, मतलब आप लोगों ने बोर्ड वगैरह के एग्जाम दिए हैं, है ना। स्कूल टाइम पे हमें क्या होता है कि ना, जब स्कूल टाइम पे हम पढ़ते हैं तो हमें स्टेप्स के नंबर मिलते हैं ना, कि कितने स्टेप के अंदर हमने सॉल्व किया। बट हमें यहाँ पे स्टेप के नंबर नहीं मिलने वाले, यहाँ पे हमें एक्चुअल जो आंसर हम मार्क करके आएंगे ना उसके नंबर मिलेंगे। <coughs> क्लियर है? तो मैं क्या करूंगा, मैं जितना दिमाग में कैलकुलेशन हो सकती है ना उतना दिमाग के अंदर कैलकुलेशन करूंगा, और स्टेप मतलब लिखने की कोशिश कम करूंगा, है ना। तो बिकॉज ना देखो दिमाग के अंदर कैलकुलेशन करने से होता क्या है कि हमारा जो माइंड होता है ना हमारे हाथ से तेज चलता है, है ना। हमारा जो दिमाग है हाथ से तेज भागता है, इतनी देर में हम लिखेंगे ना उतनी देर में हमारा दिमाग थोड़ा जल्दी चीज़ें कर लेता है, ओके। <coughs> तो जो छोटी मोटी कैलकुलेशंस हैं वो हम क्या करेंगे बच्चे, दिमाग के अंदर ही करेंगे, है ना, माइंड में करेंगे। यानी कि x square minus y square है और x square plus y square है, मुझसे ये पूछा गया है। तो मैं क्या करूंगा, मैं सीधा ही चीज़ें लिखूंगा कि भाई आपका यहाँ पर टू आ जाएगा तो टू स्क्वायर हो जाएगा फोर, है ना, या फिर यहीं पे लिखूंगा सीधा टू स्क्वायर मेरा फोर हो जाएगा, वन का स्क्वायर मेरा माइनस वन, टू का स्क्वायर मेरा फोर, वन का स्क्वायर प्लस वन, है ना। फोर माइनस वन आपका थ्री हो जाएगा, फोर प्लस वन आपका फाइव हो जाएगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा। मैं इतने सारे स्टेप बस आप लोगों को समझाने के लिए करे हैं, वरना इनकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है इतने सारे स्टेप्स की, है ना। बात समझ आई आप लोगों को, क्लियर है? <coughs> अगर क्लास अच्छी वगैरह लगे ना, देखो मैं पूरे फोर्टी डेज तक आप लोगों के साथ रहूँगा, है ना, आप लोगों से प्रोमिस किया है तो रहना ही पड़ेगा, ओके। और मतलब अपना पूरा effort लगाऊंगा, तो प्लीज़ आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट वगैरह करना, है ना। कमेंट के अंदर थोड़ा प्यार वगैरह बरसाना आप लोग भी, ठीक है, कि कैसी लगी वीडियो मुझे, मतलब लेक्चर कैसा लगा आप लोगों को, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, है ना। अब ये वाला क्वेश्चन करिए आप लोग, <coughs> सीधा करके मैं दिखाता हूँ। चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले, x y plus y square.
upon x square minus y square, ये मुझे यहाँ पर फाइंड करना है। क्लियर है? सो एक्स कितना है मेरे पास? सेवन, वाई कितना है बच्चे? थ्री, वाई है मेरे पास थ्री स्क्वायर यानी नाइन, एक्स सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन प्लस नाइन आपका थर्टी हो गया, फोर्टी नाइन माइनस नाइन आपका फोर्टी हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दो, थ्री अपॉन फोर, यानी कि इस पूरे एक्सप्रेशन का आंसर आया मेरे पास थ्री Ratio फोर। ओके, इस पूरे एक्सप्रेशन का आंसर है मेरे पास थ्री Ratio फोर। बात समझ आई आप लोगों को? क्लियर है? मेरे करने से पहले कर लिया करो, ये मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क दिया है, प्लीज़ इसको करिएगा, है ना। आ, कमेंट में इसका आंसर करिएगा आप लोग। कमेंट में आपको दो चीज़ें बतानी है, एक आपको लेक्चर कैसा लगा वो, और एक आपको आ, ये बताना है, एक इसका आंसर करना है आप लोगों को। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, है ना। अब तक देखो जो हम करते आ रहे हैं बच्चे, वो हमें एक्स Ratio वाई गिवन था, और एक्स मतलब एक दो वेरिएबल्स का मुझे Ratio गिवन होता था। अब तक जो हम करते आ रहे हैं, मुझे दो वेरिएबल्स का Ratio गिवन था और हमें किसी एक्सप्रेशन का Ratio बताना था ना, ठीक है। मैं दिखा भी देता हूँ आप लोगों को। जैसे दो वेरिएबल्स का मुझे Ratio गिवन है, है ना, और मुझे इस एक्सप्रेशन का Ratio बताना है। मुझे दो वेरिएबल्स का Ratio गिवन है, मुझे एक्सप्रेशन का Ratio बताना है, बट अब उल्टा कर दिया। अब यहाँ पे दो एक्सप्रेशन का Ratio गिवन है, मुझे दो वेरिएबल्स का Ratio बताना है। क्लियर है? तो कैसे करूंगा? क्लियर है? कुछ नहीं है, सीधा हम अपना कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो इस्तेमाल करेंगे, C and D, componendo and dividendo. ठीक है, कॉम्पोनेंडो का मतलब होता है कि वेरिएबल्स को ऐड करके लिख दो, डिविडेंडो का मतलब होता है जो, सॉरी, कॉम्पोनेंडो का मतलब होता है जो हमारे कांस्टेंट टर्म्स है उनको ऐड करके लिख दो, और डिविडेंडो का जो कांस्टेंट टर्म है उनको माइनस करके लिख दो। ओके, ठीक है ना। सो दोनों तरफ मैं एल एच एस और आर एच एस में दोनों जगह मैं कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो लगाऊंगा। ठीक है, ओके। अगर मैं इन दोनों को ऐड करके लिखता हूं ऊपर, तो मेरा वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा। आप लोग करिएगा कि कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा रहा हूं, प्लस एक्स माइनस वाई, तो वाई से वाई कैंसिल हो गया मेरा, so this is two x. Dividendo यानी कि माइनस करके लिख दूंगा, है ना, यानी कि x plus y minus x plus y, है ना, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, टू वाई आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे भी तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाऊंगा, कॉम्पोनेंडो का मतलब प्लस करके लिख दूंगा, फोर प्लस वन आपका फाइव, डिविडेंडो का मतलब माइनस करके लिख दूंगा, यानी थ्री। टू से टू कैंसिल हो जाएगा, so x minus y, x upon y मेरा आ जाएगा फाइव अपॉन थ्री। ठीक है, एक दूसरा तरीका ये भी है, मुझे एक कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो आप लोगों को समझाना था, because most of the students को पता नहीं होता कि सर एक्चुअल मतलब क्या होता है, है ना। मैं भी आप लोगों को इस क्वेश्चन को करने का तरीका ही बताऊंगा कि कैसे करना है इसको जल्दी से जल्दी। <clears throat> दूसरा, आप अपनी वैल्यूज को एल एच एस और आर एच एस लेके आके भी कर सकते हो। जैसे कि अगर मैंने वन को मल्टीप्लाई किया तो this is one x plus one y is equals to four x minus four y.
है ना। वन एक्स को यहाँ पे ले जाओगे, माइनस हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, माइनस का फोर वाई है, एल एच एस में ले गए, फाइव वाई हो गया। सो एक्स अपॉन वाई मेरा यहाँ से भी फाइव अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो भी लगा सकते हो आप लोग, इस तरीके से भी कर सकते हो। बट एक छोटी सी चीज मैं आप लोगों को और बताना चाहूंगा यहाँ पर, ठीक है। अब ये मत सोचना कि सर इतने सारे तरीके बता रहे हो एक क्वेश्चन को करने के, है ना, कंफ्यूज हो जाएंगे। ये मैंने आपको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो समझाया है, है ना, और कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो एक जगह यूज नहीं होता, बहुत जगह यूज होता है, है ना। एडवांस के अंदर तो ज़्यादा यूज होता है, अलजेब्रा वगैरह में भी यूज होता है। ये मैंने आप लोगों को क्वेश्चन मतलब कर एक वो नहीं बताया कि ट्रिक्स वगैरह बता दिए, मैंने क्वेश्चन मतलब तरीके बताए हैं। क्या ये इसी में यूज होगा? बहुत सारी जगह यूज होगा। आप कहाँ पे value L H S R H S में लेके नहीं जाते, हर जगह लेके जाते हो, है ना। बाकी एक चीज मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊंगा कि x upon y upon x plus y x minus y equals to four upon one हो, फोर अपॉन वन हो, तो आपको कुछ नहीं करना, आप सीधा सीधा यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हो। आपको करना क्या है कि इन दोनों को एक बार ऐड करके ऊपर लिख दीजिए फोर प्लस वन, और एक बार दोनों को माइनस करके नीचे लिख दीजिए four minus one three, so answer is five upon three, ठीक है। सीधा सीधा लिख दोगे, आप लोगों को ज़्यादा पेन कॉपी चलाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। X upon y is equals to four और वन फाइव अपॉन थ्री, आप सीधा सीधा आंसर कर सकते हो यहाँ पर। क्लियर है बात, आई समझ आप लोगों को, है ना। आगे बढ़े, <clears throat> आगे बढ़ते हैं गाइस। उम्मीद करता हूँ क्लियर हुआ होगा आप लोगों को, है ना। अच्छा, ये बात कहाँ से निकल के आई है? हमारी कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से ही निकल के आई है ये चीज़, है ना। जो मैंने शॉर्ट ट्रिक बना दी है ये, है ना, जिसको आप शॉर्ट ट्रिक बोलोगे, ये मैंने कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो से ही ड्राइव करके बनाई है। ओके, अब हमारा टाइप होता है, अब हमारे बेसिक टाइप्स खत्म, बेसिक क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं, है ना, इनमें से ही बनेगा। अब आता है हमारा बच्चे A is equals to B plus C type. Okay, A is equals to B plus C, ये क्या होता है? देखो <clears throat> कोई भी दो आ, तो, कोई भी दो क्वांटिटी या फिर दो वेरिएबल्स मिलके जब मेरा तीसरा वेरिएबल बनाते हैं ना, या तीसरी टर्म बनाते हैं, तब मेरा A is equals to B plus C का कंसेप्ट यूज होता है। For example expense plus saving मिलके मेरी इनकम बनती है बच्चे। आप कहोगे सर बिल्कुल, है ना, expense plus saving is equals to मेरी इनकम बनेगी। <coughs> सॉरी, because इनकम मैं दो ही जगह अपनी खर्च कर सकता हूँ ना, इनकम को अपनी मैं दो ही जगह डिवाइड कर पाऊंगा, कहाँ कहाँ पे, या तो मैं उसको खर्च कर दूं या फिर मैं उसको सेव कर दूं। एक सेकंड, एक सेकंड, मैं देख लूँ लैपटॉप की बैटरी मेरी लो तो नहीं होगी, नहीं ठीक है, अभी चल जाएगा लेक्चर अपना। इनकम अपनी या तो मैं एक्सपेंस कर सकता हूँ, दो जगह मैं अपनी इनकम को यूज कर सकता हूँ, या तो मैं उसको खर्च कर दूंगा या तो मैं उसको सेव कर लूंगा, है ना। तो उस जगह पे मेरा A is equals to B plus C type use होता है। अभी मैं बताऊंगा इसको क्वेश्चन को किस तरीके से सोल्व किया जाता है। ओके, और भी मेरे इसके अंदर एग्जाम्पल आते हैं, जैसे कि एक क्लास है।
क्लास के अंदर या तो लड़के होंगे या फिर गर्ल्स होंगी, है ना, या तो बॉयज होंगे या गर्ल्स होंगे, मेल होंगे या फीमेल होंगे। एक विलेज है, विलेज के अंदर या तो मेल होंगे या फिर फीमेल होगी। इस तरीके से चीज़ें बनती हैं। और जो एक्स्ट्रा चीज़ आप लोग सोच रहे हो वो एग्जामिनर के अकॉर्डिंग नहीं आती है ना। एक्स्ट्रा चीज मतलब बॉयज़ और गर्ल्स के अलावा और भी तो हो सकता है, ये वो है ना, एल जी बी टी भी हो सकता है, ये वो, मतलब मुझे पता आप लोगों के खुराफाती दिमाग के बारे में, तो वो अभी एग्जामिनर के अकॉर्डिंग नहीं आ सकती है ना। क्लियर है? जैसे आप ब्लड रिलेशन में पढ़ोगे ना, तो ब्लड रिलेशन के अंदर आपका जो मेल है उसकी शादी फीमेल से ही होती है ना, ठीक है। और आ, बच्चों के खुराफाती दिमाग में आता है कि सर हम मेल की मेल से भी होने लग गई आजकल, है ना, सुप्रीम कोर्ट ने वो ऑर्डर दे दिया है ना, फीमेल की फीमेल से भी होने लग गई है। एग्जामिनर के अकॉर्डिंग नहीं होती ये सब चीज़ें, है ना। <laughs> ठीक है, एग्जामिनर हमारा ओल्ड है, अभी उसी पे चल रहा है। ओके, सो ये सारी टर्म्स हमारी A equals to B plus C के कैटेगरी के अंदर आते हैं। क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं इसके ऊपर वो हम यहाँ पे देखते हैं ना, क्वेश्चंस किस तरीके से हम बनाते हैं। तो अगर आपकी इनकम हंड्रेड रुपीज़ है और अगर आपकी सेविंग बीस रुपये है, है ना, और खर्चे आपके अगर आपके अस्सी रुपये, तो आपसे बोलेगा कि भाई मैंने इनकम को अपना पचास परसेंट बढ़ा दिया, है ना, एक्सपेंस को मैंने अपना दस परसेंट बढ़ा दिया, तो बताओ मेरी सेविंग कितने परसेंट से बढ़ जाएगी, है ना। ये सारी चीज़ें हमारी यूज़ होती है इस तरीके से, है ना, कि मैं अगर किसी विलेज के अंदर सौ आदमी हैं, उसके अंदर से अस्सी पचास मेल हैं, पचास फीमेल हैं, है ना, इस तरीके से। <clears throat> अगर विलेज की पॉपुलेशन दस परसेंट से बढ़ गई, मेल की पॉपुलेशन पाँच परसेंट से बढ़ गई, तो बताओ फीमेल की पॉपुलेशन कितने परसेंट से बढ़ेगी। इस तरीके के क्वेश्चंस हमारे यहाँ पर बनते हैं, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी A equals to B plus C की, है ना। अब आते हैं अपने क्वेश्चंस पर। ओके, <clears throat> सो ए और बी की इनकम का Ratio मेरा फाइव Ratio फोर है और इनके एक्सपेंस का Ratio मेरा थ्री Ratio टू है। अगर दोनों मेरे चार सौ रुपये सेव करते हैं तो ए और बी की इनकम का Ratio क्या होगा, है ना। अच्छा ये आ, थोड़ा सॉरी मैंने ना यहाँ पे परसेंटेज भी इंक्लूड करवा दिया, ये चीज़ें मैं परसेंटेज के अंदर करवाऊंगा, यहाँ पे ना मैंने आपको परसेंटेज यूज़ करवा दिया है ना, भावनाओं में मैं बह गया, कोई बात नहीं, एक सेकेंड, अभी आप लोगों को परसेंटेज की नॉलेज तो है नहीं। चलो यहाँ पर एग्जाम्पल आ गए हैं तो मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ, वरना सोचोगे सर दिमाग में एक वो रहेगा कि सर कैसे क्या चीज़ है। देखो अगर मैं कह रहा हूँ कि एक ही पॉपुले अगर इनकम मेरी पचास परसेंट से बढ़ गई है ना, तो सौ का पचास परसेंट कितना होगा, पचास हो जाएगा, तो मेरा डेढ़ सौ हो गया, है ना। अगर ये मेरा दस परसेंट से बढ़ जाएगा तो एट्टी का टेन परसेंट मेरा एट होता है, तो मेरा एटी एट हो जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, इस वन फिफ्टी में से एटी एट को माइनस कर दूंगा, तो बारह प्लस फिफ्टी आपका सिक्सटी टू हो गया।
क्लियर है? यानी कि पहले मेरी सेविंग बीस थी, अब मेरी सेविंग बासठ हो गई, तो मेरी सेविंग कितने से बढ़ गई? फोर्टी टू से बढ़ गई। क्लियर है? सिंपल ये है, है ना। बाकी हम चीज़ें परसेंटेज के अंदर देखेंगे कितना परसेंट बढ़ गया, ये वो ये वो, है ना। ठीक है, मतलब सिंपल अब अगर आपका ये कहूँगी तो ए प्लस बी के अंदर मेरी ये सारी कैटेगरी आती हैं, है ना, ये सारी कैटेगरीज आती हैं। जो दो वेरिएबल्स मिलके एक तीसरा वेरिएबल बना है वो मेरी A is equals to B plus C की कैटेगरी के अंदर आती है ना। ठीक है, अब यहाँ पे मुझसे बोला गया था income of A and B is five ratio four and इसका एक्सपेंस मेरा थ्री Ratio टू हो गया। अगर दोनों ही लोग मेरे चार सौ रुपये सेव करते हैं तो ए और बी की इनकम का इनकम मुझे फाइंड करनी है। ओके, तो आपको पता है बच्चों इनकम, सेविंग और एक्सपेंस की यहाँ पर बात हो गई है, है ना। आपको पता है जो मेरी इनकम है वो कहाँ कहाँ यूज होती है, या तो वो मेरी सेविंग में होगी या फिर वो मेरी एक्सपेंस में यूज होगी, है ना, इसके अलावा और कहीं यूज नहीं हो सकती। ठीक है, अगर मैं आपसे बोलूं कि बताओ मुझे सेविंग इज इक्वल्स टू किसके होगी, यानी कि सेविंग जैसे income is equals to saving plus expense है, अगर मैं आपसे बोलूं कि सेविंग किसके इक्वल्स होगी तो आप कहोगे सर अगर मैं इनकम में से एक्सपेंस माइनस कर दूं ना तो मेरा सेविंग के इक्वल हो जाएगा, है ना। अगर मैं आपसे पूछूं बताओ एक्सपेंस किसके इक्वल होगा तो आप कहोगे सर अगर मैं इनकम में से सेविंग माइनस कर दूं तो मेरा एक्सपेंस के इक्वल हो जाएगा। क्लियर है, बात आई समझ आपको? सो हमसे बोला गया कि इन दोनों की इनकम मेरी फाइव फोर Ratio फाइव है और इनके एक्सपेंस का Ratio वो है, और अगर ये चार सौ रुपये दोनों सेव करते हैं, दोनों ही चार सौ रुपये सेव करते हैं, तो ए और बी बच्चे, ए एंड बी बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं ये हमारे पास। इनकी इनकम का Ratio मेरा फाइव Ratio फोर है, तो यहाँ पे मैंने फाइव एक्स और फोर एक्स लिख दिया। देखो जब भी Ratio के साथ हम एक्चुअल नंबर लगाते हैं ना तो उसके साथ हमें कोई ना कोई वेरिएबल रखना पड़ता है यहाँ पे, है ना, एक्स वाई जेड कुछ भी लगा सकते हो, तो यहाँ पे मैंने एक्स लगा दिया। क्लियर है? अब यहाँ से अगर मैं इनमें से सेविंग माइनस कर देता हूँ, है ना, सेविंग माइनस कर देता हूँ इसमें से, तो यहाँ से मैंने इसकी इनकम है बच्चे, इसमें से मैं सेविंग माइनस कर रहा हूँ, तो सेविंग कितनी है फोर हंड्रेड, यहाँ पे भी फोर हंड्रेड है, तो ये मेरे किसके बराबर आ जाएगा, एक्सपेंस के इक्वल्स टू में आ जाएगा। और एक्सपेंस का Ratio मुझे कितना दे रखा है, three ratio two, so three upon two हो गया। ठीक है, अब मैंने आपको इसको सोल्व करने का तरीका बताता हूँ, पहले मैं फुल उसमें बताऊंगा डिटेल में कि किस तरीके से सोल्व करनी है चीज़ें, फिर मैं आपको इसका शॉर्ट तरीका बताऊंगा कि कैसे करना है। शॉर्ट तरीका मीन्स कोई अननेसेसरी ट्रिक नहीं बताऊंगा, हाँ बट शॉर्ट मेथड रहेगा और वो आपका हर जगह एप्लीकेबल है, हर जगह, ऐसा नहीं कि एक ही पर्टिकुलर क्वेश्चन में एप्लीकेबल है, आपका हर जगह एप्लीकेबल है वो। तो आपको करनी क्या वैल्यू, पहले एल एच एस और आर एच एस की तरफ लेके जाओ, तो यानी टू अगर मैं यहाँ पे लेके आऊंगा so two into five x minus four hundred, three bracket four x minus four hundred. Clear है? टू इधर आ गया, वो, वो उधर चला गया, तो फाइव टू ज़ा ten x minus four hundred is equals to four three ज़ा twelve x minus four three ज़ा ट्वेल्व हंड्रेड हो गया। टेन एक्स है वहां पे जाएगा, है ना, twelve x minus ten x हो जाएगा, इज इक्वल्स टू माइनस का फोर हंड्रेड है, ट्वेल्व हंड्रेड माइनस का इधर जाने के बाद प्लस का ट्वेल्व हंड्रेड हो जाएगा, तो twelve hundred minus four hundred Twelve x minus ten x is equals to two x हो जाएगा, twelve hundred minus four hundred आपका कितना हो जाएगा बच्चे, एट हंड्रेड। तो टू से अगर मैं कैंसिल करूंगा तो एक्स की वैल्यू हो गई मेरी फोर हंड्रेड। अब देखो एक्स की वैल्यू मेरी फोर हंड्रेड हो गई है, है ना। अब देखो एक्स की वैल्यू मेरी फोर हंड्रेड हो गई ना, एक्स की वैल्यू बच्चे मेरे पास यहाँ पर आ गई फोर हंड्रेड। तो मुझे ए और बी की दोनों की इनकम फाइंड करनी है। तो ए की इनकम कितनी है, फाइव एक्स, है ना। ए की इनकम कितनी है, फाइव एक्स, फाइव एक्स। तो फाइव एक्स की वैल्यू मेरी कितनी है, फोर हंड्रेड। तो मैं फोर हंड्रेड से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दूंगा, टू थाउजेंड आ गई ए की इनकम। अगर मैं बी की इनकम की बात करता हूँ तो बी मेरा फोर एक्स है, फोर इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है बच्चे, फोर हंड्रेड। तो मेरा बी की इनकम आ जाएगी सोलह सौ, सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है। बट एग्जाम के अंदर इतना सब कुछ लंबा नहीं करना, मुझे पता है अगर मैं सीधा वो तरीका बताया था आप में से काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो जाते कि सर ये हुआ कैसे। तो वो स्टेप बताने के लिए मुझे आप लोगों को ये स्टेप समझाना जरूरी था, है ना। फुल बेसिक है आप लोगों का, है ना, फुल बेसिक है इस तरीके से। बट आप लोगों को एग्जाम के अंदर नहीं करना एटलीस्ट, है ना, समझने के लिए करना है, एक दो बार आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो, बट एग्जाम के अंदर ये तरीका नहीं चलेगा, है ना। एग्जाम के अंदर वो अप्रोच बता-, चलेगी जो मैं बताने वाला हूँ। ओके, तो, अ, और ये ऐसा नहीं है कि भाई एक ही जगह आपकी काम आएगी, आपकी हर जगह काम आएगी ये, है ना। जहाँ भी इस टाइप के क्वेश्चन दिखेंगे। A is equals to B आपका five x minus four hundred हो गया और four x minus four hundred हो गया, is equals to three upon two हो जाएगा। तो आपको करना क्या है बालक को, आपको कुछ नहीं करना, आपको बस एक दो बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि अगर सेम सेम साइन हुए ना तो मुझे माइनस करना है, अगर मेरे डिफरेंट साइन हुए तो मुझे ऐड करना है। क्या अगर सेम साइन हुआ तो माइनस करना है, डिफरेंट साइन हुए तो ऐड करना है। ओके, सो यहाँ पे सेम सेम साइन है, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, तो मैं क्या करूंगा इस टू को फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा, है ना। इस टू को मैंने फाइव से मल्टीप्लाई करा, मैंने लिखा फाइव टू ज़ा टेन एक्स। इस थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करा, मैंने लिखा twelve x. Same same sign है तो मैंने क्या करा बच्चे, डिफरेंस ले लिया, यहाँ पर टू एक्स आ गया। इस टू को मैंने फोर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा, एट हंड्रेड हो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हंड्रेड। क्लियर है? सेम सेम साइन था, ये भी माइनस का फोर माइनस है ना यहाँ पे, तो माइनस का एट हंड्रेड माइनस का ट्वेल्व हंड्रेड। तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस ले लूंगा। मैंने क्या बोला, सेम सेम साइन है, डिफरेंस इसको लिख लो नोटबुक में अलग कि सेम सेम साइन होगा तो हम डिफरेंट यानी माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे, अगर डिफरेंट साइन हुए तो हम एडिशन करेंगे। क्लियर है? सेम सेम साइन है तो डिफरेंस करेंगे। एक सेकेंड, मैंने कुछ यहाँ पे गलती करी है।
ओहो, यहाँ पे एक मैंने छोटी सी मिस्टेक कर दी यार, सिली मिस्टेक हो गई छोटी सी। यहाँ पे मैंने टू को फोर हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और मैंने फोर हंड्रेड ही रहने दिया उसको, कोई बात नहीं, ये सिली मिस्टेक्स के अंदर आ जाती हैं चीज़ें। अच्छा अब इसका आ, इसका आंसर आप लोग को, चलो मैं कर ही कराई दूंगा। फोर टू ज़ा एट हंड्रेड हो जाएगा, ये मेरा फोर टू ज़ा एट हंड्रेड हो गया है ना, ये टेन एक्स है तो ये मेरा टू एक्स हो जाएगा। ओके, ये ट्वेल्व हंड्रेड है, चार सौ हो गया, तो एक्स की वैल्यू मेरी टू हंड्रेड आ गई। देखा, ज़्यादा लिखने का ये भी नुकसान हो सकता है, है ना, कम लिखोगे सुखी रहोगे। <laughs> टू टू, तो ये मेरा हज़ार हो गया, एक इनकम, बी की इनकम मेरी आठ सौ आ गई। क्लियर है? हम यहाँ पे आए थे वापस अपने इस पॉइंट पे, ठीक है। सो ये मेरा चार सौ हो गया और एक्स की वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी टू हंड्रेड। अब देखो एक्स की वैल्यू मेरी टू हंड्रेड आ गई है और ये मेरा टेन फाइव एक्स था, है ना। ए की इनकम थी कितनी बच्चे, फाइव एक्स, ओहो दूसरा कलर ले लें कोई। ए की इनकम थी कितनी मेरी फाइव एक्स, तो फाइव को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो एक इनकम मेरी थाउजेंड हो गई। अगर बी की इनकम की बात करूँ, बी की इनकम मेरी फोर एक्स थी, टू से टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो बी की इनकम मेरी हो जाएगी एट हंड्रेड। क्लियर है? Thousand and eight hundred is my answer. तो देख पा रहे हो कि कितने शॉर्ट के अंदर हमने निपटा दिया। अब आप सोचोगे सर ये कोई शॉर्ट ट्रिक है, ये शॉर्ट ट्रिक मतलब आप कह सकते हो, बट मैंने ये चीज जो बनाई है वो यहीं से ड्राइव करी है, ठीक है, ये इसी का शॉर्ट फॉर्म है, है ना, ये इसी का शॉर्ट फॉर्म है। क्लियर है, बात समझ आई है? अब जो भी क्वेश्चन करेंगे हम वो इसी तरीके से करने वाले हैं। ओके गाइस, क्लियर है? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इसके लिए तो थम्स अप वगैरह करना आप लोग, है ना। देखो बॉयज है, the ratio boys and girls in a college is five ratio three. पचास लड़के छोड़ के चले जाते हैं, पचास लड़कियां आ जाती हैं। वाह, लड़के छोड़ के जा रहे हैं तो लड़के कामचोर होते हैं, पढ़ते नहीं है, है ना। पचास लड़के छोड़ के चले जाते हैं, पचास लड़कियां ज्वाइन कर लेती है, तो Ratio मेरा नाइन Ratio सेवन हो जाता है। तो बॉयज मुझे बताने कॉलेज के अंदर कितने हैं, एक बार वीडियो पॉज करके ना ट्राई करके जरूर देखना आप लोग, ठीक है, मजा आएगा आप लोगों को। बॉयज और गर्ल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो बॉयज मेरा फाइव एक्स हो गए, गर्ल्स मेरी थ्री एक्स हो गई, है ना। आपसे बोला गया भाई पचास लड़के छोड़ के चले आते हैं, यानी कि टोटल हमारे फाइव एक्स बॉयज थे, इसके अंदर से पचास लड़के छोड़ के चले गए और पचास लड़कियां ज्वाइन कर जाती हैं, यानी पचास लड़कियां और आ गई, ठीक है। तो ratio becomes nine ratio seven, nine upon seven हो गया। तो बॉयज, नंबर ऑफ बॉयज यहाँ पे बताना है कॉलेज के अंदर, है ना, कॉलेज के अंदर नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं। ओके, कुछ नहीं करना भाई, आ जाओ, है ना, करते हैं इसको, निपटाते हैं। फाइव सेवन थर्टी फाइव एक्स, है ना, नौ तिया सत्ताईस एक्स, है ना, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, है ना, पाँच तीन आठ, इन दोनों के बीच का गैप हो गया आठ एक्स इज इक्वल्स टू देखो यहाँ पर मेरा सेवन फाइव थर्टी फाइव हो गया, है ना? नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। साइन मेरे डिफरेंट है ना, साइन मेरे डिफरेंट है तो मेरी चीज़ क्या हो जाएगी, नंबर क्या हो जाएंगे बच्चे, ऐड हो जाएंगे ना, ठीक है। पाँच चार नौ और हज़ार हो गया, एक second, seven five nine five forty five, चार तीन सात और ये आठ सौ। जल्दी भाग रहा हूँ मैं। एक्स की वैल्यू मेरी हंड्रेड आ गई है ना, तो मुझे फाइव एक्स की वैल्यू बतानी थी, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो दिस इज माई फाइव हंड्रेड और ये कितना हो जाएगा बच्चे, थ्री हंड्रेड। क्लियर है? फाइव हंड्रेड एंड थ्री हंड्रेड। पता है मैं इसके अंदर ये चीज़ भी, ये वाला स्टेप भी मैं घटा देता हूँ, मैं अभी आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग दूंगा मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। आप लोगों को पहले ये बताओ, ये आ, मतलब क्या लाइफ तो हो नहीं, मतलब आप लोगों से पूछा गया था number of boys in a college, कितने बच्चे, फाइव हंड्रेड। पता है मैं ये वाला स्टेप भी खा जाता हूँ बच्चे, मतलब ये वाला स्टेप भी नहीं लिखता मैं थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड, अगर यहाँ पे वैल्यू मेरी सेम हो, है ना, देख पा रहे हो कि यहाँ पर मेरी वैल्यू फिफ्टी और फिफ्टी है, वैल्यू मेरी सेम है, मैं ये वाला स्टेप भी नहीं लिखता। मैं पता क्या करता हूँ, अगर मेरा यहाँ पर फाइव एक्स और यहाँ पर मेरा थ्री एक्स है, माइनस फिफ्टी प्लस फिफ्टी, और ये मैं वो चीज़ नहीं बता रहा जो एक ही क्वेश्चन पे एप्लीकेबल है, है ना। जब क्वेश्चन सोल्व करोगे तो को, काफ़ी जगह आपको मिलेगा कि भाई वैल्यू सेम है। तो मैं पता क्या करता जब आपकी वैल्यू सेम है ना, आपको पता है यहाँ पे पचास मेरा सात बार है और यहाँ पे पचास मेरा नौ बार है, है ना, यहाँ पे पचास मेरा सेवन टाइम्स है, यहाँ पे पचास मेरा नौ टाइम्स है। मुझे पता है इन दोनों को मुझे ऐड करना है, तो पचास मेरा कितनी बार आ जाएगा बच्चे, <coughs> पचास मेरा कितनी बार आ जाएगा, सिक्सटीन टाइम्स, है ना, नौ सात सोलह, ठीक है। तो मैं ये सब नहीं लिखता कि भाई थ्री फिफ्टी फोर फिफ्टी, मुझे पता है पचास मेरा यहाँ पे सेवन टाइम्स आएगा, पचास मेरा नौ टाइम्स आएगा, यानी पचास टोटल मेरा सिक्सटीन टाइम्स आ जाएगा, है ना। तो सोलह पंजे अस्सी। बात समझ आई आप लोगों को, क्लियर है? ये चीज़ आप लोग यहाँ पे भी कर सकते थे, यहाँ पे वैल्यू सेम है ना, देखो यहाँ पे वैल्यू सेम है, ओके। तो ये चीज़ आप यहाँ पे भी कर सकते हो। आपको पता है चार सौ यहाँ पे मेरा दो बार है, चार सौ यहाँ पर मेरा तीन बार है, है ना। तो तीन बार चार सौ में से मुझे दो बार चार सौ माइनस करने हैं, तो एक बार चार सौ बचेंगे, ठीक है। बात समझ आई आप लोगों को? तीन बार मेरे पास एक जगह तीन आम है और एक जगह मेरे पास दो आम है, माइनस कर दूंगा तो मेरे पास एक ही आम बचेगा, ठीक है ना। तो सेम चीज़ है भाई, यहाँ पे मेरे तीन बार चार सौ, यहाँ पे मेरा दो बार चार सौ, माइनस कर दूंगा तो एक बार चार सौ बचेगा, क्लियर है? बात समझ आई आप लोगों को, ठीक है ना। मैंने कहा था ना कि अननेसेसरी बर्डन नहीं डालूंगा, बट जो चीज़ बताऊंगा वो एकदम ऑथेंटिक होगी, ठीक है। हर जगह मतलब काफ़ी क्वेश्चंस के अंदर एप्लीकेबल होगी और ये चीज़ें यूनिवर्सल है, ऐसा नहीं कि बस इसी क्वेश्चन के अंदर पर्टिकुलरली अप्लाई होगा, नहीं, यूनिवर्सल है ये चीज़ें, ओके। बस वीडियो को लाइक वगैरह जरूर कर देना। देखो व्हाट मस्ट बी एडेड, अच्छा आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने वीडियो को बोला है ना लाइक वगैरह कर देना, कहीं मैं उसकी तरह बिहेव तो नहीं कर रहा, आ, वो ढासू सर बोलना नहीं चाहिए यार।
<laughs> देखो what must be added to each term, है ना, यानी कि, uh, of the ratio two ratio five, जिससे कि ये मेरा फाइव Ratio सिक्स बन जाए, है ना। <coughs> मतलब दो Ratio पाँच के अंदर मैं ऐसा कौन सा टर्म ऐड करूँ जिससे कि ये Ratio मेरा फाइव Ratio सिक्स बन जाए। सो टू अपॉन फाइव है मेरे पास और मैंने इसके अंदर एक्स ऐड किया, यहाँ पर ही मैंने एक्स ऐड किया, जिससे कि ये Ratio मेरा फाइव Ratio सिक्स हो गया। भाई कितना ईजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस सिक्स एक्स, ओहो मैं, मैं तो भूल गया कि मुझे लिखना नहीं है, है ना। क्या कह रहे हो सर, आप तो खुद लिखने लग रहे हो। देखो ये मेरा बारह हो जाएगा, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव माइनस करो थर्टीन हो गया, is equals to this is six x और this is five x, same same sign है तो डिफरेंस हो जाएगा, एक्स की वैल्यू मेरी थर्टीन आ गई, खत्म। इतना ही करना होता है भाई। बात क्लियर है आप लोगों को, है ना, बालकों क्लियर है। अच्छा अब देखो ये वाला क्वेश्चन आता है जब हमें बोला जाता है कि, आ, कि इतने का सिलेक्शन किया, इतने कम सेलेक्ट हुए, इसके अंदर बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है, है ना। करते हैं इस क्वेश्चन को भी। देखो हमसे बोला गया कि अगर पचास कम अप्लाई करते ना बच्चे, अगर पचास कम अप्लाई करते तो उसमें से पच्चीस कम सेलेक्ट होते, है ना। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> कुछ बच्चों ने अप्लाई किया होगा, उसमें से सेलेक्ट और अनसेलेक्ट, ये मेरा सेलेक्ट है और ये मेरा अनसेलेक्ट है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बोला गया कि भाई पचास बच्चों ने कम सेलेक्ट किया, पचास बंदे अगर कम अप्लाई करते ना, ये अप्लाइड फॉर्म है, अप्लाइड फॉर्म है ये, तो अगर पचास बंदे कम अप्लाई करते ना तो पच्चीस सिलेक्शन में से कम हो जाते, है ना। सिलेक्टेड बंदे जो थे ना उसमें से पच्चीस कम हो जाते, है ना। सिलेक्टेड बंदे जो थे उसमें से पच्चीस कम हो जाते। जनरली लोग क्या करते हैं कि सर पचास लेफ्ट सेलेक्ट हुए तो यहाँ से अनसेलेक्ट में से कम कर दिए, ठीक है, ठीक ना। अगर भाई, अ, पचास बंदे कम अप्लाई करते तो पच्चीस सेलेक्टेड में से कम हो जाते। देखो पचास बंदों ने अप्लाई किया है ना, उसमें से कुछ लोग सेलेक्ट हुए होंगे, कुछ लोग कम, अ, अनसेलेक्ट हुए होंगे, है ना, ठीक है। तो अगर ये पचास अप्लाई ना करते तो ये पच्चीस जो सेलेक्ट हुए हैं वो कम हो जाते, और जो पच्चीस अनसेलेक्ट हुए हैं वो कम हो जाते, है ना। जाहिर सी बात है भाई पचास ने अप्लाई किया है, उसमें से पच्चीस अगर इधर आ गए तो पच्चीस तो यहाँ बचे ना, है ना। पचास में से अगर पच्चीस इधर है तो पच्चीस यहाँ पे है। अगर पचास पीछे चला गया तो पच्चीस यहाँ से भी चला जाएगा, यहाँ से भी चला जाएगा, ठीक है। पचास पीछे चला गया, है ना, पचास कम सेलेक्ट, अब पचास लोगों ने कम अप्लाई किया, यानी पचास पीछे चला गया तो पच्चीस यहाँ से भी कम हुआ है तो पच्चीस यहाँ से भी तो कम होगा। क्लियर है ना? Okay, the ratio of selected to unselected would be nine ratio four. भाई देखो अगर पचास कम अप्लाई करते ना Ratio इतना हो जाता, है ना। So what, how many candidates had applied if the ratio of selected to unselected two ratio one.
देखो फिलहाल के अंदर ना Ratio मेरा सेलेक्टेड टू अनसेलेक्टेड का टू Ratio वन है। अगर 50 बंदे कम सेलेक्ट होते ना, 50 बंदे सॉरी कम अप्लाई करते, तो Ratio ना नाइन Ratio फोर हो जाता। क्लियर है? तो मुझे यहाँ पे कैंडिडेट्स बताने शुरुआत में कितने कैंडिडेट्स थे, है ना। करते हैं क्वेश्चन को। तो this is selected, this is unselected. Clear है? सेलेक्टेड टू अनसेलेक्टेड का Ratio बच्चे कितना है, टू Ratio वन, है ना। सो इसको टू एक्स और वन एक्स लिख दिया मैंने। ओके, टू एक्स और वन एक्स लिख दिया मैंने यहाँ पर। अब मुझसे बोला गया है कि अगर 50 लोग कम अप्लाई करते तो 25 भाई सिलेक्टेड में से कम हो जाते। मुझसे बोला गया है यहाँ पर 25 सेलेक्टेड में से कम हो गए, तो 25 मैंने सिलेक्टेड में से कम कर दिए, है ना। और 25 अनसेलेक्टेड में से कम हो जाते तो मैंने 25 अनसेलेक्टेड में से कम कर दिए। ठीक है, बात समझ आ रही है आप लोगों को? कोई स्कूल के टोटल आपका अ, स्कूल वगैरह कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी होगा, ठीक है, उसके अंदर आपको शुरुआत में सेलेक्टेड और अनसेलेक्टेड का ये था, है ना। एग्जाम वगैरह गए होंगे देने बच्चे, टोटल 3 यूनिट बच्चे देने गए पेपर, है ना। उसमें से 2 लोग सेलेक्टेड हो गए, 2 यूनिट बच्चे सेलेक्ट हो गए, 1 यूनिट बच्चा अनसेलेक्ट हो गया, है ना। यूनिट की बात कर रहा हूं मैं। तो ओके, अगर 25 सेलेक्टेड में से कम हो जाते, 25 अनसेलेक्टेड में से कम हो जाते, तो Ratio would be nine Ratio four, है ना। Ratio नाइन Ratio फोर हो जाता, है ना, अगर ये कम करते तो। <clears throat> Okay, सो अभी मुझे बताना है कि भाई तो अब, अ, कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया, है ना, कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया, यही पूछा है ना मुझसे। हाँ, कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया। अच्छा, कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया है ये बता सकते हो आप लोग? 3 यूनिट कैंडिडेट ने अप्लाई किया होगा शुरुआत में, because जब 3 यूनिट कैंडिडेट ने अप्लाई किया होगा, जिस उसके अं-, अ, 3 यूनिट कैंडिडेट ने जब अप्लाई किया होगा, उसके अंदर से 2 यूनिट सेलेक्ट हो गए होंगे और 2 यूनिट मेरे अनसेलेक्ट हो गए होंगे, है ना। बात समझ आ रही है? मैंने क्या करा, 2 और 3 को ऐड करके लिख दिया यहाँ पे 3। ठीक है। <coughs> एक बात मुझे बताओ, कॉमन सेंस वाली बात है, अगर मैं आपसे बोलूं कि 5 बच्चे फेल हुए हैं, है ना, और 10 बच्चे पास हुए हैं, तो आप बत-, आप क्या बोलोगे सर कितने बच्चों ने पेपर दिया होगा? तो आप सीधा सीधा बोलोगे सर 15 बच्चों ने पेपर दिया होगा। तो वही तो चीज़ है यहाँ पे, 2 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, इसमें से एक, एक 2 यूनिट बच्चे सेलेक्ट हुए, 1 यूनिट बच्चे फेल हुए, अनसेलेक्ट हुए, तो कितनों ने पेपर दिया होगा यहाँ पर? 3 यूनिट पे बच्चों ने पेपर दिया होगा। क्लियर है? अब इसको सोल्व करते हैं ना, मेरे, आ, सोल्व करने से पहले आप लोग सोल्व करिएगा इसको, ठीक है। फोर टू ज़ा एट एक्स, नाइन वन ज़ा नाइन एक्स, साइन सेम है गाइज, साइन सेम है, सीधा मैं एक्स लिख दूंगा यहाँ पर। आप देखो वैल्यू मेरी दोनों जगह सेम है ना, मैं मल्टीप्लाई नहीं करने वाला। आप देखो कितना काम आएगा यहाँ पे। ये मेरा 25 4 टाइम्स है, ये मेरा 25 9 टाइम्स है।
25 फोर टाइम्स है, 25 नाइन टाइम्स है, वैल्यू मेरी साइन मेरा सेम है तो मेरी क्या होगा, माइनस होगा। तो 25 नाइन टाइम्स है, 25 मेरा फोर टाइम्स है, 25 में नाइन में से जब मैं फोर माइनस करूंगा फाइव बचेगा, यानी 25 मेरा फाइव टाइम्स बचा है ओनली, है ना। एक्स की वैल्यू हो जाएगी 25 फाइव जेड वन ट्वेंटी फाइव। देखा कितना काम आई ये चीज़ यहाँ पर, ओके, कितना ज़्यादा यूजफुल है। सो हमें बताना है थ्री एक्स की वैल्यू, <coughs> थ्री एक्स अप्लाइड तो इन्होंने किया है, हाँ जी, अप्लाइड मैथमेटिक्स है ना, थ्री इंटू वन ट्वेंटी फाइव और ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स, फाइव थ्री फिफ्टीन, यानी तीन सौ पिछहत्तर। बात समझ आई आप सभी को, बालक को क्लियर है, है ना? सेम चीज है, है ना। आप लोग देख पा रहे हो कि हर जगह हम एक ही चीज यूज कर रहे हैं ना, हर जगह हम एक ही तरह की कैलकुलेशन यूज कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि ये वाली कैलकुलेशन पर्टिकुलरली इसके अंदर यूज हो रही है, नहीं, <laughs> हर जगह यूज हो रही है और आप लोगों की बहुत ज़्यादा एफर्ट कम भी लग रहे हैं इसके अंदर। ओके, अब हम बात करते हैं बच्चे A is equals to B into C type की, है ना। <coughs> इसके अंदर इस तरीके के क्वेश्चन हमारे बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> मेरे पास दस टॉफी थी, एक टॉफी मेरे पास दो रुपए की है, तो टोटल मेरी कितने की सेल हुई, बीस रुपए की सेल हुई। मतलब इस तरीके के क्वेश्चन हमारे बनते हैं ना। जब दो वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई करने के बाद मेरा तीसरा वेरिएबल बनता है तो वो मेरी A is equals to B into C category के अंदर आती है, है ना। वो टाइप मेरे A is equals to B into C type आते हैं। इसको कह सकते हैं price into quantity is equals to sales कह सकते हैं हमारे पास, रिवेन्यू कह सकते हैं, है ना। तो मतलब दो वेरिएबल मल्टीप्लाई होने के बाद जब तीसरा वेरिएबल बनते हैं तो वो मेरे A equals to B into C type की कैटेगरी के अंदर आते हैं। गाइस क्लियर है, है ना। अगर मैं आपसे बोलूँ कि बताओ आ, <clears throat> मैंने इतने की सेल करी है ना, और जैसे मैंने बीस रुपए की सेल करी है और मेरे पास दस टॉफी थी, तो मैंने कितने रुपए की एक टॉफी दी होगी, तो आप बीस को दो से मल्टी बीस को दस से मल्टीप्लाई कर दोगे, आप कहोगे सर दस दो रुपए की एक टॉफी थी। तो अगर मुझे प्राइस निकालना है तो मैं क्या करूंगा, रिवेन्यू से या फिर सेल से मैं अपनी क्वांटिटी डिवाइड कर दूंगा, है ना। क्वांटिटी निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, सेल को प्राइस से डिवाइड कर दूंगा। इसी तरीके से मेरा वो आता है बच्चे <clears throat> किराया, है ना, भाड़ा। फॉर एग्जांपल मैं बस चला रहा हूँ, है ना, बस चला रहा हूँ और मेरे पास मैंने पचास टिकट्स बेची और एक टिकट की वैल्यू मेरी पचास ही है, तो टोटल मेरे पास कितना मुझे पैसा मिला, आप कहोगे सर पच्चीस सौ, है ना। टोटल फेयर कितना है मेरे पास, टोटल फेयर आपके सर फाइव हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है ना। ये मेरा प्राइस है, है ना, each ticket price, each ticket price है ना, ये मेरा प्राइस है और ये मेरे पास टोटल टिकट्स है, है ना, टोटल टिकट्स, या फिर आप कह सकते हो क्वांटिटी, टोटल टिकट्स। यहाँ पे मैंने क्वांटिटी, ठीक है। तो अगर आपसे ईच प्राइस पूछा जाए तो आप टोटल फेयर से ये क्वांटिटी डिवाइड कर सकते हो। अगर आपसे बोला जाए भाई कितनी टिकट थी उसके पास, तो आप ईच टिकट के प्राइस से टोटल फेयर को डिवाइड कर सकते हो। मतलब समझ रहे हो ना आप लोग कि अगर भाई दो वेरिएबल्स मेरे मल्टीप्लाई में हैं, है ना, <clears throat> दो वेरिएबल्स मल्टीप्लाई होने के बाद तीसरा वेरिएबल मिलता है, तो उनके बीच में किस तरीके से रिलेशन आ सकता है। अगर मैं आपसे सी पूछूँ सी कैसे निकालोगे, तो आप ए को बी से डिवाइड कर दोगे तो आपके पास सी आ जाएगा। अगर मैं आपसे बी पूछूँ कैसे आएगा, तो आप ए को सी से डिवाइड कर दोगे तब आपके पास बी आ जाएगा। <clears throat> क्लियर है? <clears throat> वार्म अप हो गया हमारा A equals to B into C type का, है ना। <clears throat> क्लियर है गाइज? देखो पूरा Ratio and Proportion सिर्फ दो वीडियो के अंदर कंप्लीट करवा रहा हूं, तो वीडियो की लेंथ में भी थोड़ी बहुत हो सकती है, बट मैं ज़्यादा एक्स्ट्रा बर्डन आप लोगों के सामने नहीं डाल सकता कि भाई दस दस वीडियो दे रहा हूँ, इतनी इतनी वीडियो दे रहा हूँ कि Ratio and Proportion ही खत्म नहीं होने पा रहा, नहीं, ठीक है। तो <clears throat> वीडियोस कम रखूंगा ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी चीज़ें कंप्लीट कर सको, है ना। और अभी, अ, Ratio और रीजनिंग की एनालॉजी क्लास लाऊंगा, तो सिर्फ एक वीडियो के अंदर पूरी एनालॉजी आप लोगों को ख़त्म करवा दूंगा मैं, है ना। बिकॉज <clears throat> आप लोगों के पास फोर्टी डेज का टाइम है, है ना, मेरे पास, आप लोगों के पास, तो जल्दी से जल्दी चीज़ें कंप्लीट करवाने के बाद मुझे आप लोगों को प्रैक्टिस वगैरह भी करवानी है ना, चीज़ों की मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करवानी है। ओके, मतलब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम देखेंगे वहां पर। The ratio of each, uh, the ratio of salary of each male and each female in a factory is three ratio two. यानी कि प्रत्येक महिला और प्रत्येक पुरुष की सैलरी का Ratio मेरा थ्री Ratio टू है, है ना। अगर मेरी, आ, मेल को तीन यूनिट पैसा मिलता है तो फीमेल को दो यूनिट पैसा मिलेगा, है ना। While the ratio of number of males and number of females in a factory is five ratio four, यानी कि अगर, अ, किसी फैक्ट्री के अंदर मेल अगर मेरे पांच यूनिट है ना तो फीमेल मेरे चार यूनिट है, तो total, the ratio of total amount distribute among male and female, between sorry male and female, है ना। तो जो मेल और फीमेल के अंदर टोटल अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा ना, उसका Ratio मुझे बताना है। पहली बात तो आप लोगों को पढ़ के समझ आना चाहिए किस कैटेगरी का क्वेश्चन है, A is equals to B into C वाली टाइप का कैटेगरी का क्वेश्चन है या A is equals to B plus C type category का क्वेश्चन है। तो आप लोग देखोगे सर जो टोटल अमाउंट होता है ना, अमाउंट कैसे मिलेगा, यानी कि टोटल अमाउंट मुझे कैसे, अगर मैं फैक्ट्री वाला हूं तो मेरा टोटल अमाउंट कैसे जाएगा मजदूरों में, कैसे जाएगा बच्चे, कि अगर मेरे पास पांच मजदूर है और हर एक मजदूर को मैं दस रुपए दे रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, पांच को दस से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तभी तो मेरे एंड से पचास रुपए जाएंगे, है ना। मीन्स अगर मुझे टोटल अमाउंट निकालना है, टोटल अमाउंट जो होगा बच्चे मेरे पास कि ईच मेल या ईच फीमेल को मैं कितना पैसा दे रहा हूं, ईच मेल ईच एम्प्लॉय लिख देता हूं मैं सीधा।
ईच एम्प्लॉय को मैं कितना पैसा दे रहा हूँ into number of employ, number of employ कितने हैं मेरे पास, है ना। अगर मेरे पास नंबर ऑफ एम्प्लॉय पाँच हैं और मैं ईच एम्प्लॉय को भाई दस रुपए दे रहा हूं तो मेरे पास कितने पैसे जाएंगे, पचास रुपए जाएंगे। बात आई समझ आपको? यानी कि A is equals to B into C type वाला मेरा क्वेश्चन है ये। बात क्लियर है? पढ़ के समझ आना चाहिए कि भाई ये मेरे, ये मेरा A equals to B into C type वाला क्वेश्चन है। ओके क्लियर है guys? So the ratio of each male and each female employees three ratio two. एक सेकंड यार, वीडियो तो रिकॉर्ड है ना अपनी। हेलो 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 हेलो, हाँ ठीक है। मतलब मैं लिटरली बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा effort रिकॉर्ड कर, लगा के आप लोगों के लिए क्लास रिकॉर्ड करता हूँ, और यहाँ पे मतलब लगातार ऑफलाइन भी, अ, मतलब पेड वाली भी और यूट्यूब भी मतलब लगातार चलती है, तो पैरों ना खड़े खड़े उस कंडीशन में जब पता चलता है कि भाई हमारी वीडियो ही रिकॉर्ड नहीं हुई, मतलब क्या बताऊँ, वो फीलिंग अलग ही जाती है। Find the ratio of amount, total amount distribute among male and female. मतलब कल मैंने आप लोगों के लिए करी थी पहले ही, बट वो इसी तरीके से वीडियो ख़राब हो गई थी मेरी, तो मेरी पूरी वाट लग गई थी। तो भाई मेल और फीमेल की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, मेल एंड फीमेल, क्लियर है। यहाँ पे ईच मेल है ना, ईच पर्सन को कितना पैसा मिला है वो into number of person, number of person वो इज इक्वल्स टू मेरा हो जाता है टोटल अमाउंट, कि कितना अमाउंट मेरे एंड से गया है। ईच मेल को कितना मिला है बच्चे, ईच मेल को मिला है तीन यूनिट और ईच फीमेल को मिला है दो unit. Number of male to female कितना है, फाइव Ratio फोर, यानी कि number of male to female है मेरा फाइव Ratio फोर। दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, टोटल अमाउंट कितना आ जाएगा मेरे पास, फिफ्टीन Ratio एट। क्लियर है, बस यही था आंसर, फिफ्टीन Ratio एट अमाउंट, है ना। टोटल अमाउंट कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा among male and female, male और फीमेल के बीच में टोटल अमाउंट कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा, फाइव फिफ्टीन Ratio एट। क्लियर है गाइज, समझ आया आप सभी को? अब यहाँ पे देखें, the price of an apple and a mango are in the ratio three ratio four, है ना। एक आदमी, ओ सॉरी, एक एप्पल और एक मैंगो का प्राइस मेरा थ्री Ratio फोर है। So the cost of ten apples and fifteen mangoes is three sixty, है ना। दस एप्पल और पंद्रह मैंगोज का प्राइस मेरे पास थ्री सिक्सटी है, तो cost of fifty apple and sixty mangoes, है ना। तो कॉस्ट ऑफ फिफ्टी एप्पल और सिक्सटी मैंगोज का मुझे यहाँ पे फाइंड करना होगा। ओके, देखो क्वेश्चन आपको पढ़ के लग रहा होगा कि सर कैसा क्वेश्चन है, कुछ नहीं क्वेश्चन के अंदर। देखो टेन एप्पल प्लस फिफ्टीन मैंगोज का जो टोटल प्राइस है ना वो थ्री सिक्सटी है। क्लियर है? ओके, अब देखो मुझे एप्पल और मैंगो का प्राइस दे रखा है। The apple of an the price of an apple and a mango is three ratio four, है ना। एप्पल और मैंगो का प्राइस क्या है बच्चे, थ्री Ratio फोर, यानी कि इसको मैं थ्री एक्स और फोर एक्स लिख देता हूँ। यानी इस ए की वैल्यू कितनी है, थ्री एक्स, और इस एम की वैल्यू है मेरी फोर एक्स। क्लियर है? सो टेन इंटू थ्री मेरा थर्टी एक्स हो जाएगा, सिक्सटी एस हो गया, is equal to three sixty. Okay, अच्छा आ, चलो पहले ये वाला क्वेश्चन करते हैं, मैं अभी आपको समझाऊंगा। तो टोटल मेरा नाइन्टी एक्स हो गया, है ना। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये किस टाइप का, A equals to B into C है, A equals to B plus C है, तो ये आप खुद ऑब्जर्व करो ना, यहाँ पे मेरा दो रिजल्ट ऐड हो गए, मेरा तीसरा रिजल्ट बनना है, तो A equals to B plus C हो गया, और यहाँ पे मेरा मल्टीप्लाई होके इसकी कॉस्ट बननी है, तो ये मेरा A equals to B into C हो गया, मतलब मिक्स हो जाता है चीजें, है ना, ठीक है। सो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, एक्स की वैल्यू मेरी कितनी हो जाएगी, फोर। अब देखो एक्स की वैल्यू मेरे पास फोर आ गई है, तो यानी कि ईच एप्पल और ईच मैंगो का प्राइस मुझे पता चल गया है ना, ईच एप्पल और ईच मैंगो का प्राइस मुझे यहाँ पे पता चल गया है ना। ईच एप्पल मेरा कितने का था, थ्री एक्स का, तो इधर फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, फोर थ्री से ट्वेल्व। मैंगो कितने का था, फोर फोर से सिक्सटीन। हालांकि रियलिटी में ऐसा नहीं होता, एप्पल यहाँ पे देखो सस्ता कर दिया मैंगो से, बट एक्चुअल में एप्पल ज़्यादा महंगे होते हैं ना, ठीक है। आम सस्ते मिल जाते हैं, आम का सीज़न आता है, आम सस्ते हो जाते हैं, बट एप्पल तो महंगे ही रहते हैं यार, है ना। हम लोग बेचारे गरीब घर के सस्ते वाले एप्पल खाते हैं, वो छोटे छोटे जो होते हैं स्पोर्टेड। अब हमसे बोला कि बताओ भाई पचास एप्पल और साठ मैंगो का प्राइस कितना होगा, यानी fifty apple plus sixty mangoes का प्राइस क्या होने वाला है। क्लियर है? तो पचास एप्पल यानी कि एक पचास एक एप्पल का मुझे प्राइस मिल गया तो पचास एप्पल का नहीं बता सकता यार मैं प्राइस, है ना। अब देखो इस इस पर्टिकुलर इसके अंदर मेरा A equals to B into type लग रहा है ए, इस पर्टिकुलर के अंदर, because <clears throat> ये मेरा नंबर ऑफ क्वांटिटी हो गया, ये मेरा ईच ईच प्राइस ईच आर्टिकल का ईच आर्टिकल का प्राइस हो गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा टोटल अमाउंट हो जाएगा, है ना। और जब मैं इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो A equals to B plus C, मतलब मिक्स करवा दिया है मैंने, है ना। क्लियर है? क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करो बस। <coughs> सो ए क्या है मेरे पास यहाँ पर ट्वेल्व है ना, ये ऊपर दिख रहा है आप लोगों को, है ना, ऊपर दिख रहा है क्या, दिख रहा होगा I think, हाँ। और प्लस सिक्सटी इंटू एम क्या है आप लोगों के पास, सिक्सटीन।
ट्वेल्व फाइव से सिक्सटी, सिक्सटीन सिक्स नाइन्टी सिक्स, पंद्रह सौ साठ मेरे पास यहाँ पर आंसर है। क्लियर है गाइज, है ना? तो पचास एप्पल और साठ मैंगो का प्राइस कितना हो जाएगा मेरे पास, फिफ्टीन सिक्सटी, है ना? ओके अच्छा देखो मैं यहाँ पर एक चीज़ और एक दो वैरायटी और बता रहा था आप लोगों को कि कभी कभार ऐसा होगा कि आपको टोटल अमाउंट दे देगा, आपको नंबर ऑफ पर्सन्स दे देगा, आपसे ईच पर्सन की सैलरी पूछ लेगा, बताओ भाई ईच मेल और ईच फीमेल की सैलरी क्या होगी। तो आप क्या करोगे, आपको पता है भाई ये दोनों मेरा मल्टीप्लाई होने के बाद ही तीसरा बन रहा है। अगर मुझे ये निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा। वही चीज जो मैंने अभी आप लोगों को बताई है कि भाई अगर मुझे ये दोनों मल्टीप्लाई होकर ये रिजल्ट बना रहे हैं और अगर मुझे ये निकालना है तो मैं क्या करूंगा, ए को सी से डिवाइड करूंगा, है ना? वही चीज तो है यहाँ पर, यानी कि ये मेरा बी है, सॉरी ये मेरा अगर बी है इंटू सी है इज इक्वल्स टू अगर ए है ये, है ना, तो मैं क्या करूंगा, अगर मुझे बी निकालना है तो मैं ए को सी से डिवाइड करूंगा, अगर मुझे सी निकालना है तो मैं ए को बी से डिवाइड करूंगा। बात समझ आ रही है आप लोगों को? ठीक है। तो अगर मुझसे ईच पर्सन की सैलरी पूछ लेता, मैं क्या करता, फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करता, यहाँ पर एट को फोर से डिवाइड करता, है ना, एट को यहाँ पर फोर से डिवाइड करता, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर टू ज़ा एट। दैट्स ऑल गाइज। मुझे आप लोग मेरे साथ बने रहे, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी खिदमत में मैं हाजिर रहूंगा। बस थोड़ा सा कमेंट में मुझे कमेंट जो मैंने क्वेश्चन दिया उसका आंसर करिएगा, और लेक्चर कैसा लगा आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, है ना, ताकि मैं आपके जो एंड टाइम है बिल्कुल यहाँ पर रिलेवेंट चीज़ें आप लोगों को करा सकूँ और पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें मैं करा सकूँ, है ना, ठीक है। तो बस गाइज थोड़ा बस पहला लेक्चर आप लोगों को थोड़ा सपोर्ट वगैरह दिखाना है, और, और यकीन करिए हम जल्दी से चीज़ें कंप्लीट करने के बाद प्रैक्टिस सेशंस पर भी आएंगे, है ना। सो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Tata bye bye, take care, okay guys. अच्छा एक छोटी सी चीज़ हो रही है यार, है ना, अपना Telegram Channel है, जिन बच्चों को नहीं पता, Telegram Channel है अपना Quants LRDI की mehfil, Quants LRDI की mehfil। आप लोग मेरे से यहाँ पे कनेक्ट हो जाइए, मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम अपडेट देता रहता हूँ कि मेरी लेक्चर कब आने वाले हैं, आप लोगों को किस तरीके से क्या करना है, मैं प्रॉपर अपडेट देता रहता हूँ, ठीक है। मैं हर चीज़ आप लोगों को देता रहता हूँ वहाँ पे, चैप्टर वाइज वेट जो कुछ भी हो, मैं प्रॉपर अपडेट चीज़ें आप लोगों को देता रहता हूँ ना। तो प्लीज़ आप लोग इस टेलीग्राम पे तो मेरे से ज़रूर ही जुड़ना है आप लोगों को। अगर आप आ, बिल्कुल अप टू डेट रहना चाहते हो, बिल्कुल आ, चाहते हो कि यार मेरे general test में एक अच्छे मार्क्स आ जाएँ, तो आप लोग प्लीज़ जुड़ जाइएगा। आप लोगों को Telegram Channel का लिंक भी मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सो बाकी मैं कमेंट में पिन करके भी पिन भी करवा दूंगा, है ना। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Tata bye bye, take care guys.